हेलो बच्चों, मैं शिक्षा साम्राज्य SuccessCDs Education से आज से हम कक्षा दसवीं हिंदी की पाठ्य पुस्तक संचयन भाग दो का पाठ्यक्रम शुरू करने जा रहे हैं। आज हम पाठ एक पढ़ेंगे। पाठ एक को हम दो भागों में जानेंगे। आज हम पाठ एक का भाग एक जानेंगे। पाठ एक में हरिहर काका के बारे में कहा गया है, उनके बारे में एक कहानी बताई गई है और इसके जो लेखक हैं वो है मिथिलेश्वर जी। मिथिलेश्वर जी ने हरिहर काका के बारे में क्या बताया है, हरिहर काका के जीवन काल में क्या-क्या घटनाएं घटी है, उन सब का वर्णन इस पाठ में किया गया है। और इस पाठ के ज़रिए आपको जानने को मिलेगा कि हमारे समाज में भी बहुत तरह के लोग होते हैं और ज़रूरी नहीं है कि वे सभी हमारा अच्छा चाहते हों। उनमें से कुछ स्वार्थी स्वभाव के भी होते हैं और हमें उन लोगों से दूर रहना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं मिथिलेश्वर जी के द्वारा लिखी गई अद्भुत कहानी हरिहर काका। हरिहर काका के यहाँ से मैं अभी-अभी लौटा हूँ। कल भी उनके यहाँ गया था, लेकिन ना तो वह कल ही कुछ कह सके और ना आज ही। दोनों दिन उनके पास मैं देर तक बैठा रहा, लेकिन उन्होंने कोई बातचीत नहीं की। यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि वे हरिहर काका के घर से अभी-अभी लौटे हैं और जो लेखक हैं वो उनके घर कल भी गए थे और आज भी गए थे, लेकिन हरिहर काका ने ना तो उनसे कल बात की और ना ही उन्होंने आज उनसे कुछ कहा। दोनों ही दिन जो लेखक हैं वो हरिहर काका के पास काफ़ी देर तक बैठे रहे, लेकिन हरिहर काका ने उनसे कोई बातचीत नहीं की। जब उनकी तबीयत के बारे में पूछा तब उन्होंने सिर उठाकर एक बार मुझे देखा, फिर सिर झुकाया तो मेरी ओर नहीं देखा। हालांकि उनकी एक ही नज़र बहुत कुछ कह गई। तबीयत कहा जाता है शरीर की स्थिति को या मन की स्थिति को। तो जब लेखक ने हरिहर काका से उनके शरीर की स्थिति या मन की स्थिति के बारे में पूछा कि वे कैसे हैं, उनका हालचाल कैसा है, उनकी तबीयत कैसी है, तो हरिहर काका ने लेखक को सिर उठाकर एक बार देखा और उसके बाद सिर झुका दिया और उसके बाद लेखक को नहीं देखा। लेकिन जो लेखक है वो हरिहर काका की एक ही नज़र से समझ गए थे कि उनकी तबीयत कैसी है, वो क्या सोच रहे हैं। जिन यंत्रणाओं के बीच वह घिरे थे और जिस मनस्थिति में जी रहे थे उसमें आंखें ही बहुत कुछ कह देती है, मुंह खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती। यंत्रणाएं होता है यातना, क्लेश या कष्ट, और मनस्थिति होता है मन की स्थिति। तो लेखक बताते हैं कि जो हरिहर काका थे वो किस कष्ट में थे, वे किस कष्ट से घिरे हुए थे, उनकी मन की स्थिति कैसी थी, वो किस हाल में जी रहे थे, ये सब बताने के लिए उनकी आंखें ही काफ़ी थी, उन्हें मुंह खोलने की ज़रूरत नहीं थी। लेखक उनकी आंखों से ही समझ गए थे कि उनकी स्थिति कैसी है।
हरिहर काका की ज़िंदगी से मैं बहुत गहरे से जुड़ा हूँ। अपने गांव में जिन चंद लोगों को मैं सम्मान देता हूँ उनमें हरिहर काका भी एक हैं। हरिहर काका के प्रति मेरी आसक्ति के अनेक व्यवहारिक और वैचारिक कारण हैं। चंद होता है कुछ और आसक्ति कहा जाता है लगाव को। व्यवहारिक होता है व्यवहार संबंधी और वैचारिक होता है विचार से संबंधित। तो जो लेखक हैं वो कह रहे हैं कि हरिहर काका की ज़िंदगी से लेखक बहुत गहरे से जुड़ा हुआ है, वो उन्हें बहुत मानता है। लेखक जो है अपने गांव में कुछ ही लोगों का सम्मान करता है, कुछ ही लोगों का आदर करता है और उनमें से हरिहर काका भी एक हैं। यानी जो लेखक है वो हरिहर काका का बहुत आदर मानता है। और हरिहर काका के प्रति जो लेखक का लगाव है उसके बहुत सारे कारण हैं। उनमें से कुछ व्यवहारिक भी हैं, यानी जो हरिहर काका हैं उनका व्यवहार कुछ ऐसा है कि लेखक उनके साथ जुड़ा हुआ है गहराई से। और कुछ जो कारण है वो वैचारिक भी है, यानी जो लेखक है और हरिहर काका है उन दोनों के विचार जो हैं वो कुछ मिलते जुलते भी हैं, जिसके कारण लेखक और हरिहर काका एक दूसरे से बहुत जुड़े हुए हैं। उनमें प्रमुख दो कारण हैं। एक तो यह कि हरिहर काका मेरे पड़ोस में रहते हैं और दूसरा कारण यह कि मेरी माँ बताती है हरिहर काका बचपन में मुझे बहुत दुलार करते थे, अपने कंधे पर बिठाकर घुमाया करते थे। दुलार होता है प्यार। तो लेखक बताते हैं कि हरिहर काका से इस तरह से गहराई से जुड़ाव के दो जो है वो मुख्य कारण हैं, दो जो है मेन कारण हैं। वो दो कारण कौन से हैं? एक कारण तो ये है कि जो हरिहर काका है वो लेखक के पड़ोसी हैं, वो पड़ोस में रहते हैं लेखक के। और जो दूसरा कारण है वो उनकी माँ बताती है, यानी लेखक की माँ लेखक को बताती है कि जो हरिहर काका है वो बचपन में लेखक को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। जब लेखक छोटा था तो हरिहर काका उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और अपने कंधे पर बिठाकर उन्हें घुमाया करते थे। एक पिता अपने बच्चों को जितना प्यार करता है उससे कहीं ज़्यादा प्यार हरिहर काका मुझे करते थे। और जब मैं सयाना हुआ तब मेरी पहली दोस्ती हरिहर काका के साथ ही हुई। सयाना होता है वयस्क, बुद्धिमान या समझदार। तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि एक पिता जैसे अपने बच्चों को प्यार करता है, हरिहर काका शायद उससे भी ज़्यादा प्यार लेखक से करते थे। और जब लेखक बड़ा हो गया, समझदार हो गया, तब उसकी जो पहली दोस्ती है, यानी जो लेखक के पहले दोस्त बने वो भी कौन बने? हरिहर काका बने। हरिहर काका ने भी जैसे मुझसे दोस्ती के लिए ही अपनी उम्र तक प्रतीक्षा की थी। माँ बताती है कि मुझसे पहले गांव में किसी अन्य से उनकी इतनी गहरी दोस्ती नहीं हुई थी। अब लेखक बताते हैं कि जैसे लेखक के पहले दोस्त हरिहर काका बने, उसी तरह लेखक को भी ऐसा लगता था जैसे हरिहर काका ने भी अपनी इतनी उम्र तक ऐसे ही दोस्त की प्रतीक्षा की थी, ऐसे ही दोस्त का इंतज़ार किया था। और माँ बताती है कि उन्होंने गांव में पहले कभी किसी से इतने गहरे से रिश्ता नहीं जोड़ा था, इतने गहरे से किसी के साथ दोस्ती नहीं की थी जितनी हरिहर काका की लेखक से हो गई थी। वह मुझसे कुछ भी नहीं छुपाते थे, खूब खुलकर बातें करते थे, लेकिन फ़िलहाल मुझसे भी कुछ कहना उन्होंने बंद कर दिया है। उनकी इस स्थिति ने मुझे चिंतित कर दिया है। फ़िलहाल होता है अभी या इस समय। तो लेखक कहते हैं कि जो हरिहर काका हैं वो लेखक से कभी कुछ नहीं छुपाते थे और वो उनसे खुलकर सारी बातें करते थे, यानी उन्हें सब कुछ बता देते थे, चाहे कोई बुरी बात हो, कोई अच्छी बात हो, कोई राज वाली बात हो जो किसी को ना बतानी हो, लेकिन वो लेखक को फिर भी सब कुछ बता देते थे। लेकिन इस समय जो है हरिहर काका ने लेखक से भी कुछ भी बोलना बंद कर दिया था। अब जो उनकी ये स्थिति थी हरिहर काका की, तो लेखक इस स्थिति में उन्हें देखकर बहुत ज़्यादा चिंतित हो गए थे, बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे। जैसे कोई नाव बीच मझधार में फंसी हो और उस पर सवार लोग चिल्लाकर भी अपनी रक्षा ना कर सकते हों, क्योंकि उनकी चिल्लाहट दूर तक फैले सागर के बीच उठती गिरती लहरों में विलीन हो जाने के अतिरिक्त कर ही क्या सकती है। मझधार होता है बीच में, यानी जल प्रवाह या भवसागर के मध्य में। विलीन होता है लुप्त हो जाना या गायब हो जाना। तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि ऐसा लगता था हरिहर काका को देखकर जैसे कोई नाव जो है, कोई किश्ती जो है मझधार में डूब रही हो, वो फंसी हुई हो और उसमें जो इंसान सवार हैं वो अपनी रक्षा के लिए चिल्ला भी नहीं सकते। क्यों नहीं चिल्ला सकते? क्योंकि उनकी जो चिल्लाने की आवाज़ें हैं वो दूर तक फैले हुए समुद्र में उठती हुई लहरों में गुम हो जाती है, उन्हें कोई नहीं सुनता। इस तरह की जो है हरिहर काका की स्थिति हो गई थी, शायद इसलिए उन्होंने बोलना बंद कर दिया था। मौन होकर जल समाधि लेने के अतिरिक्त कोई दूसरा विकल्प नहीं, लेकिन मन इसे मानने को कतई तैयार नहीं। जीने की लालसा की वजह से बेचैनी और झटपटाहट बढ़ गई हो, कुछ ऐसी ही स्थिति के बीच हरिहर काका घिर गए हैं। विकल्प होता है दूसरा उपाय। अब मौन रहकर आप जल समाधि ले रहे हो, उसके अतिरिक्त उनके पास ऐसा लग रहा था कोई दूसरा उपाय नहीं है। जैसे कोई किश्ती बीच सागर में फंस जाती है, वो इधर उधर हिचकोले खाती है, डूबने वाली है और फिर उन लोगों को बचाने वाला कोई नहीं है, तो उन्हें जल समाधि यानी जल में डूब जाने के अतिरिक्त जैसे कोई दूसरा उपाय नहीं रहता, उसी तरह ऐसे लग रहा था कि हरिहर काका के पास भी शायद कोई दूसरा उपाय नहीं है। लेकिन ये मानने के लिए उनका मन बिल्कुल तैयार नहीं था, क्योंकि उनके अंदर क्या थी, जीने की लालसा थी, जीने की चाह थी और इसी चाह में जो है उन्हें बेचैनी और झटपटाहट हो रही थी और ऐसी स्थिति में हरिहर काका जो है वो फंसे हुए थे। इस वजह से शायद वो कुछ बोल नहीं पा रहे थे।
हरिहर काका के बारे में मैं सोचता हूँ तो मुझे लगता है कि वह यह समझ नहीं पा रहे हैं कि कहें तो क्या कहें। अब लेखक बताते हैं कि वो हरिहर काका को बहुत अच्छे से जानते हैं, इसलिए शायद वो ये सोच रहा है कि उसे लगता है कि वो ये समझ नहीं पा रहे हैं, यानी कौन, हरिहर काका ये नहीं समझ पा रहे हैं कि आखिर वो क्या कहे और क्या ना कहें। वो बहुत ज़्यादा चिंतित हैं, बहुत ज़्यादा किसी स्थिति में डूबे हुए हैं। अब कोई ऐसी बात नहीं जिसे कहकर वह हल्का हो सके, कोई ऐसी उक्ति नहीं जिसे कहकर वे मुक्ति पा सके। हरिहर काका की स्थिति में मैं भी होता तो निश्चय ही इस गूंगेपन का शिकार हो जाता। उक्ति कहा जाता है कथन को या वाक्य को। तो अब लेखक बताते हैं कि शायद अब हरिहर काका के पास ऐसी कोई बात नहीं है जिसे वो बाहर कह सके और अपने मन को हल्का कर सके, और शायद ऐसी भी कोई वाक्य नहीं है, ऐसे भी कोई कथन नहीं है जिसे कहकर वो अपनी इन चिंताओं से मुक्ति पा सके, छुटकारा पा सके। अब लेखक बताते हैं कि अगर हरिहर काका की स्थिति में शायद मैं भी होता तो शायद मैं भी ऐसे ही गूंगेपन का शिकार हो जाता, ऐसे ही चुपचाप एक जगह पर पड़ा रहता, किसी से बात नहीं करता। हरिहर काका इस स्थिति में कैसे आ फंसे, यह कौन सी स्थिति है, इसके लिए कौन जिम्मेवार है, यह सब बताने से पहले अपने गांव का और ख़ासकर उस गांव की ठाकुरबाड़ी का संक्षिप्त परिचय मैं आपको दे देना उचित समझता हूं, क्योंकि उसके बिना तो यह कहानी अधूरी ही रह जाएगी। ठाकुरबाड़ी कहा जाता है देवस्थान को, यानी जहां पर देवताओं का निवास स्थान हो या किसी मंदिर को। तो लेखक बताते हैं कि जो हरिहर काका हैं वो इस स्थिति में कैसे आ गए, यह कौन सी स्थिति थी जिसमें हरिहर काका फंस गए हैं, उसके लिए कौन जिम्मेवार हैं, ये सब जो प्रश्न हैं वो अभी हमारे मन में चल रहे हैं। लेकिन जो लेखक हैं वो कहते हैं कि उससे पहले कि इन सब प्रश्नों के उत्तर आपको देने से पहले वो अपने गांव और ख़ास करके उस गांव की ठाकुरबाड़ी यानी देवस्थान के बारे में थोड़ा सा परिचय जो है हम सबको देना चाहता है, क्योंकि लेखक मानता है कि इन दोनों का परिचय दिए बगैर ये जो हरिहर काका की कहानी है वो अधूरी रह जाएगी, आधी रह जाएगी, हमें उस कहानी का और छोर पता नहीं चलेगा। मेरा गांव कस्बाई शहर आरा से 40 किलोमीटर की दूरी पर है, हसन बाजार बस स्टैंड के पास। गांव की कुल आबादी ढाई तीन हज़ार होगी। अब जो लेखक हैं वो अपने गांव के बारे में बता रहे हैं कि जो उनका गांव है वो कस्बाई शहर जो आरा है उससे 40 किलोमीटर दूरी पर है और हसन बाजार बस स्टैंड के पास है। लेखक का जो गांव है उस गांव की कुल आबादी ढाई से तीन हज़ार होगी, यानी वहाँ पर ढाई से तीन हज़ार लोग रहते होंगे। गांव में तीन प्रमुख स्थान हैं। गांव के पश्चिम किनारे का बड़ा सा तालाब, गांव के मध्य स्थित बरगद का पुराना वृक्ष और गांव के पूर्व में ठाकुर जी का विशाल मंदिर, जिसे गांव के लोग ठाकुर बारी कहते हैं।
अब गांव में लेखक बताते हैं कि तीन जो है वो प्रमुख स्थान हैं। कौन-कौन से? गांव के पश्चिम किनारे पर जो है एक बड़ा सा तालाब है और गांव के मध्य यानी बीच में जो है एक पुराना बरगद का पेड़ है और गांव के पूर्व में ठाकुर जी की एक विशाल ठाकुरबारी है, यानी एक विशाल मंदिर है। गांव में इस ठाकुरबारी की स्थापना कब हुई, इसकी ठीक-ठीक जानकारी किसी को नहीं। इस संबंध में गांव में जो कहानी प्रचलित है वह यह कि वर्षों पहले जब यह गांव पूरी तरह बसा भी नहीं था, कहीं से एक संत आकर इस स्थान पर झोंपड़ी बना रहने लगे थे। प्रचलित होता है चलनसार, यानी जो शुरू से चलती आ रही हो, जिसका जो है पीढ़ी दर पीढ़ी बखान होता चला आ रहा हो। तो गांव में जो है ये ठाकुर बारी, जो ये ठाकुर जी का मंदिर था, उसकी स्थापना कब हुई यानी उसे कब बनाया गया, इसके बारे में कोई नहीं जानता। और इसके संबंध में यानी जो ये ठाकुर बारी है उसको बनाने के विषय में जो है बहुत पुराने समय से कुछ बातें चली आ रही है। और वो क्या है कि यहाँ जब ये गांव पूरी तरह से बसा भी नहीं था, जब ये गांव पूरी तरह से बना भी नहीं था, तो यहाँ पर कहीं से एक संत आकर झोंपड़ी बनाकर रहने लगे थे। कहाँ पर? उस ठाकुर बारी के स्थान पर। वह सुबह शाम यहाँ ठाकुर जी की पूजा किया करते थे, लोगों से मांग कर खा लेते थे और पूजा पाठ की भावना जागृत किया करते थे। बाद में लोगों ने चंदा करके यहाँ ठाकुर जी का एक छोटा सा मंदिर बनवा दिया। जागृत होता है जगाना। तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि जो वो संत जी यहाँ पर आकर बस गए थे, झोंपड़ी बनाकर रहने लगे थे, वे सुबह शाम जो है ठाकुर जी की पूजा किया करते थे और वे लोगों से मांगकर ही खा लेते थे और पूजा पाठ की भावना जो है वो लोगों के मन में जगाया करते थे। और बाद में लोगों ने जो है थोड़ा बहुत चंदा इधर उधर से इकट्ठा करके वहाँ पर ठाकुर जी का एक छोटा सा मंदिर बना दिया। फिर जैसे जैसे गांव बसता गया और आबादी बढ़ती गई, मंदिर के कलेवर में भी विस्तार होता गया। लोग ठाकुर जी को मनौती मनाते कि पुत्र हो, मुकदमे में विजय हो, लड़की की शादी अच्छे घर में तय हो, लड़के को नौकरी मिल जाए। कलेवर होता है शरीर, देह या ऊपरी ढांचा, और मनौती कहा जाता है मन्नत को, यानी जो आप किसी से इच्छा मांगते हैं। तो फिर जैसे जैसे गांव बसता गया, यानी जैसे जैसे गांव बढ़ता गया और आबादी भी गांव की बढ़ती गई, वैसे वैसे मंदिर का जो ऊपरी ढांचा था, जो मंदिर था, वो भी बढ़ता गया, उसमें भी विस्तार होता गया। और जो लोग हैं वो ठाकुर जी से, यानी जो भगवान जी थे वहाँ पर, उनसे मन्नत मांगते, उनसे इच्छा मांगते कि या तो उनका पुत्र हो या फिर उनकी मुकदमे में विजय हो या उनकी लड़की की शादी किसी अच्छे घर में तय हो जाए या किसी के लड़के को नौकरी मिल जाए। इस तरह की वो वहाँ पर ठाकुर जी से इच्छा मांगा करते थे।
फिर इसमें जिसको सफलता मिलती वह खुशी से ठाकुर जी पर रुपया, जेवर, अनाज चढ़ाते। अधिक खुशी होती तो ठाकुर जी के नाम अपने खेत का एक छोटा सा टुकड़ा लिख देते। यह परंपरा आज तक जारी है। परंपरा होती है प्रथा या प्रणाली जो सदियों से चली आ रही हो। तो लेखक बताते हैं कि जब लोग जो हैं ठाकुर जी से मन्नत मांगते थे, उनसे इच्छा प्रकट करते थे, तो फिर जिनको सफलता मिल जाती थी, जिनकी इच्छा पूरी हो जाती थी, वे जो है खुश होकर ठाकुर जी को क्या क्या चढ़ा देते थे। कोई रुपए चढ़ाता था, कोई जेवर चढ़ाता था, कोई अनाज चढ़ाता था। और अगर किसी को बहुत ज़्यादा खुशी होती थी तो वो ठाकुर जी के नाम पर अपने खेत का एक छोटा सा टुकड़ा लिख देता था। और जो ये प्रथा थी ये सब करने की, वो आज तक जारी है, यानी आज भी ठाकुर जी को मन्नत के बदले ये सब चीज़ें चढ़ाई जाती है। अधिकांश लोगों को विश्वास है कि उन्हें अच्छी फसल होती है तो ठाकुर जी की कृपा से, मुकदमे में उनकी जीत हुई तो ठाकुर जी के चलते, लड़की की शादी इसलिए जल्दी तय हो गई क्योंकि ठाकुर जी को मनौती मनाई गई थी। अधिकांश होता है ज़्यादातर। अब लेखक बताते हैं कि अधिकतर जो लोग हैं वो ये विश्वास रखते हैं कि अगर उनकी अच्छी फसल होती है तो उसमें भी ठाकुर जी की ही कृपा है, यानी जो अच्छी फसल है वो ठाकुर जी की देन है, और अगर उनकी मुकदमे में जीत हुई है तो वो भी ठाकुर जी की वजह से हुई है, और अगर उनकी लड़की की शादी जल्दी तय हो गई है, अच्छे घर में तय हो गई है, तो वो भी ठाकुर जी की वजह से, क्योंकि उन्होंने ठाकुर जी से ऐसी मन्नत मांगी थी। लोगों के इस विश्वास का ही यह परिणाम है कि गांव की अन्य चीज़ों की तुलना में ठाकुरवारी का विकास हजार गुना अधिक हुआ है। अब तो यह गांव ठाकुरवारी से ही पहचाना जाता है। अब लेखक बताते हैं कि लोगों के इसी विश्वास की वजह से कि सब कुछ जो है वो ठाकुर जी की कृपा से हो रहा है, इसी का ये परिणाम है कि जो गांव की दूसरी चीज़ें हैं उनकी तुलना में ठाकुरवारी का जो विकास है वो दूसरी चीज़ों से हजार गुना ज़्यादा हुआ है। और जो ये गांव है वो अब ठाकुरवारी के नाम से जाना जाता है, अपने नाम से नहीं जाना जाता। यह ठाकुरवारी ना सिर्फ मेरे गांव की एक बड़ी और विशाल ठाकुरवारी है, बल्कि पूरे इलाके में इसकी जोड़ की दूसरी ठाकुरवारी नहीं है। लेखक यहाँ बताते हैं कि जो ये ठाकुरवारी है, अब ये सिर्फ लेखक के ही गांव की एक बड़ी और विशाल ठाकुरवारी नहीं रह गई है, ये उस पूरे इलाके की एक बहुत बड़ी ठाकुरवारी बन गई है। ठाकुरवारी के नाम पर 20 बीघे खेत हैं। धार्मिक लोगों की एक समिति है जो ठाकुरवारी की देखरेख और संचालन के लिए प्रत्येक तीन साल पर एक महंत और एक पुजारी की नियुक्ति करती है। समिति होता है संस्था और संचालन होता है नियंत्रण या चलाना और नियुक्ति होता है तैनाती या लगाया गया।
तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि जो ठाकुरबारी है अब उसके नाम पर कम से कम 20 बीघे खेत हैं और उस ठाकुरबारी में धार्मिक लोगों की एक संस्था भी है जो ठाकुरबारी की देखरेख करती है और वहाँ पर नियंत्रण रखती है कि हर काम समय पर हो, हर काम सही दिशा में चले। और जो वो समिति है वो हर तीन साल में जो है एक महंत और एक पुजारी की स्थापना करती है, वहाँ पर तैनात करती है एक महंत को या एक पुजारी को। ठाकुरवारी का काम लोगों के अंदर ठाकुर जी के प्रति भक्ति भावना पैदा करना तथा धर्म से विमुख हो रहे लोगों को रास्ते पर लाना है। ठाकुरवारी में भजन कीर्तन की आवाज़ बराबर गूंजती रहती है। विमुख होता है प्रतिकूल या उल्टी दिशा में चलने वाला। तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि जो ठाकुरवारी है उसका काम क्या है, लोगों के अंदर जो ठाकुर जी हैं उनके प्रति भक्ति भावना को पैदा करना और जो लोग धर्म से उल्टे चल रहे हैं उन लोगों को सही रास्ते पर लाना। और ठाकुरवारी में हमेशा ही भजन और कीर्तन की आवाज़ें गूंजती रहती है, वहाँ से हमेशा भजन कीर्तन की आवाज़ें सुनाई देती रहती हैं। जब भी बाढ़ या सूखे की चपेट में आता है, ठाकुरवारी के अहाते में तंबू लग जाता है। लोग और ठाकुरवारी के साधु संत अखंड हरि कीर्तन शुरू कर देते हैं। इसके अतिरिक्त गांव में किसी भी पर्व त्योहार की शुरुआत ठाकुरवारी से ही होती है। चपेट होता है आघात या प्रहार। अहाता कहा जाता है चारों ओर से दीवारों से घिरा हुआ मैदान। और अखंड होता है निर्विघ्न, यानी जिसमें कोई विघ्न ना पड़े। तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि जब भी गांव में बाढ़ आती है या सूखा पड़ जाता है तो वहाँ पर ठाकुरबारी के एक मैदान में तंबू लग जाते हैं और लोग वहाँ पर ठाकुरबारी के साधु संतों के साथ निर्विघ्न हरि कीर्तन शुरू कर देते हैं। और इसके अतिरिक्त गांव में जब भी कोई पर्व और त्यौहार होता है तो उसकी शुरुआत भी ठाकुरवारी से ही होती है। तो अब आप देखिए कि ठाकुरवारी वहाँ पर कितनी अहम है। वहाँ पर ठाकुरवारी के बिना कोई भी उनका शुभ काम शुरू नहीं होता। होली का सबसे पहला गुलाल ठाकुर जी को ही चढ़ाया जाता है। दिवाली का पहला दीप ठाकुरवारी में ही जलता है। जन्म, शादी और जनेऊ के अवसर पर अन्न वस्त्र की पहली भेंट ठाकुर जी के नाम की जाती है। ठाकुर जी के ब्राह्मण साधु व्रत कथाओं के दिन घर घर घूमकर कथावचन करते हैं। तो अब यहाँ देखिए, जब होली होती है तो पहला जो गुलाल होता है वो ठाकुर जी को लगाया जाता है, उससे पहले कोई भी एक दूसरे को गुलाल नहीं लगाता। और दिवाली का जो पहला दीपक जलाया जाता है वो भी ठाकुरवारी में ही जलता है, उसी के बाद जो है घर घर में दीप जलाए जाते हैं। अब जन्म हो, शादी हो या जनेऊ डालने का अवसर हो तो भी अन्न हो वस्त्र हो, उसकी पहली जो भेंट है वो भी ठाकुर जी के नाम की जाती है। और ठाकुर जी के जो ब्राह्मण हैं, साधु हैं, वो जब भी व्रत होता है, कथाएं होती है, वे घर घर घूमकर कथावचन करते हैं।
लोगों के खलियान में जब फसल की दवनी होकर अनाज की ढेरी तैयार हो जाती है, तब ठाकुर जी के नाम अगौम निकालकर ही लोग अप, अनाज अपने घर ले जाते हैं। दवनी होता है गेहूं धान निकालने की प्रक्रिया और अगौम होता है प्रयोग में लाने से पहले देवता के लिए निकाला गया अंश या भाग। तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि जब लोग अपने खलियान में अपनी फसल यानी जो उनका गेहूं है, धान है, उसको निकाल कर जो है अनाज की ढेरी तैयार कर लेते हैं, तो तब तक वो अपने घर अनाज नहीं ले जाते जब तक वो ठाकुर जी के लिए जो है एक भाग निकाल कर अलग नहीं रख देते। ठाकुरबारी के साथ अधिकांश लोगों का संबंध बहुत ही घनिष्ठ है, मन और तन दोनों स्तर पर। कृषि कार्य से अपना बचा हुआ समय वे ठाकुरवारी में ही बिताते हैं। घनिष्ठ होता है अत्यधिक निकटता वाला संबंध। तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि कुछ लोग जो हैं वो ठाकुरबारी से इतनी निकटता से जुड़े हुए हैं कि वे तन मन धन सभी जगह से जो है ठाकुरवारी पर निछावर हैं। वे अपने कृषि कार्य को जैसे ही पूरा करते हैं, उसमें जो उनका समय बच जाता है वे उसे ठाकुरबारी में ही बिताते हैं। वे वहीं पर जाकर जो है अपना समय निकालते हैं। ठाकुरवारी में साधु संतों के प्रवचन सुन और ठाकुर जी के दर्शन कर वे अपना यह जीवन सार्थक मानने लगते हैं। उन्हें यह महसूस होता है कि ठाकुरवारी में प्रवेश करते ही वे पवित्र हो जाते हैं, उनके पीछे सारा पाप अपने आप खत्म हो जाते हैं। प्रवचन होता है वेद पुराण आदि का उपदेश करना और सार्थक होता है उद्देश्य वाला। अब जो वे लोग हैं जो कृषि कार्य को ख़त्म करके अपने बचे हुए समय को अपने परिवार के साथ ना बिताकर ठाकुरवारी में बिताते हैं, वो लोग जो हैं ठाकुरवारी के साधु संतों के प्रवचनों को सुनकर जो है और ठाकुर जी के दर्शन को पाकर जो है अपने जीवन को उद्देश्य वाला मानने लग जाते हैं। और उन्हें ये महसूस होता है कि जैसे ठाकुरवारी में उन्होंने प्रवेश किया वे पवित्र हो गए हैं और उनके जो सारे पाप हैं वो अपने आप ही खत्म हो गए हैं। परिस्थिति वंश इधर हरिहर काका ने ठाकुरवारी में जाना बंद कर दिया है। पहले वह अक्सर ही ठाकुरवारी में जाते थे। मन बहलाने के लिए कभी-कभी मैं भी ठाकुरवारी में जाता हूँ। परिस्थिति वश होता है परिस्थितियों के कारण। अब कुछ ऐसी परिस्थितियां बन गई है कि जो हरिहर काका है उन्होंने ठाकुरवारी में जाना बंद कर दिया है, लेकिन पहले जो है वे अक्सर ही ठाकुरवारी में जाते थे और मन बहलाने के लिए कभी-कभी लेखक भी जो है वो ठाकुरवारी में चला जाता था। अब ऐसी कौन सी परिस्थितियां थी वो आप आगे जानेंगे। लेकिन वहां के साधु संत मुझे फूटी आंख नहीं सुहाते। काम धाम करने में उनकी कोई रुचि नहीं। ठाकुर जी को भोग लगाने के नाम पर दोनों जून हलवा पूड़ी खाते हैं और आराम से पड़े रहते हैं। उन्हें अगर कुछ आता है तो सिर्फ बात बनाना आता है। सुहाते होता है थोड़े भी अच्छे ना लगना और जून कहा जाता है दोनों वक्त को।
तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि भले ही वो कभी-कभी अपना मन बहलाने के लिए ठाकुरवारी चले जाते थे, लेकिन वहाँ के जो साधु संत हैं वो लेखक को थोड़े भी अच्छे नहीं लगते थे। वो क्यों अच्छे नहीं लगते थे? क्योंकि वो कोई काम धाम नहीं करते थे। वे क्या करते थे, ठाकुर जी को भोग लगाने के नाम पर दोनों समय जो है हलवा पूरी खाते थे और आराम से पड़े रहते थे। लेखक के अनुसार अगर उन्हें कुछ आता था तो सिर्फ बातें बनाना आता था, उसके अलावा उन्हें कुछ नहीं आता था। हरिहर काका चार भाई हैं, सबकी शादी हो चुकी है। हरिहर काका के अलावा सबके बाल बच्चे हैं। बड़े और छोटे भाई के लड़के काफ़ी सयाने हो गए हैं। दो की शादियां हो गई है, उनमें से एक पढ़ लिख कर शहर में किसी दफ्तर में क्लर्की करने लगा है। अलावा कहा जाता है अतिरिक्त को और क्लर्की होता है लिपिक या कर्मचारी। तो यहाँ पर लेखक हरिहर काका के बारे में अब बता रहे हैं कि जो हरिहर काका हैं वे चार भाई हैं, यानी हरिहर काका और उनके तीन भाई और हैं और सबकी जो है शादियां हो चुकी है। लेकिन हरिहर काका के अतिरिक्त जो है सबके बाल बच्चे हैं, हरिहर काका के कोई बच्चे नहीं हैं। छोटे और बड़े भाई के जो लड़के हैं वो काफ़ी ज़्यादा बड़े हो गए हैं, उनमें से दो की शादियां भी हो गई है और उनमें से एक जो लड़का है वो पढ़ लिख कर शहर में कहीं पर लिपिक का कार्य कर रहा है या कर्मचारी बन गया है। लेकिन हरिहर काका की अपनी देह से कोई औलाद नहीं। भाइयों में हरिहर काका का नंबर दूसरा है। औलाद के लिए उन्होंने दो शादियां की, लंबे समय तक प्रतीक्षारत रहे, लेकिन बिना बच्चा जने उनकी दोनों पत्नियां स्वर्ग सिधार गई। प्रतीक्षारत होता है इंतजार करना। अब लेखक बताते हैं कि जो हरिहर काका है उनकी अपनी देह से कोई औलाद नहीं है, मतलब उनकी अपनी कोई सगी औलाद नहीं है। और जो हरिहर काका हैं वो अपने भाइयों में दूसरे नंबर पर हैं, यानी हरिहर काका से एक भाई बड़ा भी है और बाकी दो भाई छोटे हैं, हरिहर काका दूसरे नंबर पर हैं। और हरिहर काका ने औलाद के लिए यानी बच्चों के लिए उन्होंने दो शादियां की और लंबे समय तक इंतज़ार भी किया, लेकिन उन्होंने जो दो शादियां की थी वे दोनों पत्नियां जो है बिना बच्चे को जन्म दिए ही स्वर्ग सिधार गई, यानी वो मर गई। लोगों ने तीसरी शादी करने की सलाह दी, लेकिन अपनी गिरती हुई उम्र और धार्मिक संस्कारों की वजह से हरिहर काका ने इनकार कर दिया। वह इत्मीनान और प्रेम से अपने भाइयों के परिवार के साथ रहने लगे। इत्मीनान होता है तसल्ली। तो अब जब दो पत्नियों की मृत्यु हो गई तो लोगों ने उन्हें तीसरी शादी करने की सलाह भी दी, लेकिन जो हरिहर काका है अब उनकी उम्र भी काफ़ी हो चुकी थी और धार्मिक संस्कारों की वजह से भी जो है हरिहर काका ने इनकार कर दिया कि अब वे तीसरी शादी नहीं करेंगे और वे तसल्ली से और प्यार से अपने भाइयों के परिवार के साथ ही रहने लगे थे।
हरिहर काका के परिवार के पास कुल साठ बीघे खेत हैं। प्रत्येक भाई के हिस्से पंद्रह बीघे पड़ेंगे। कृषि कार्य पर ये लोग निर्भर हैं, शायद इसलिए अब तक संयुक्त परिवार के रूप में ही रहते आ रहे हैं। अब लेखक बताते हैं कि जो हरिहर काका है उनके परिवार के पास कुल साठ बीघे खेत हैं और अगर सभी भाइयों में बराबर बराबर बांट दिए जाएं तो प्रत्येक भाई के हिस्से में पंद्रह बीघे खेत पड़ेंगे। अब जो पूरा परिवार है वो कृषि कार्य पर ही निर्भर करता है, यानी उनकी जो इनकम है वो कृषि से ही आती है, खेती बाड़ी से ही आती है। शायद इसीलिए जो है वे सभी जो हैं इकट्ठे रहते हैं, क्योंकि इतने बड़े भाग को अकेले संभालना किसी के बस की बात नहीं है। हरिहर काका के तीनों भाइयों ने अपनी पत्नियों को यह सीख दी थी कि हरिहर काका की अच्छी तरह सेवा करे, समय पर उन्हें नाश्ता खाना दे, किसी तरह की तकलीफ ना होने दे। अब लेखक बताते हैं कि जो हरिहर काका हैं उनके जो तीनों भाई हैं हरिहर काका के अलावा, उन्होंने अपनी पत्नियों को यह बता रखा था कि वे हरिहर काका की अच्छी तरह से सेवा करें, उन्हें टाइम टाइम पर जो है खाना दे और उन्हें किसी तरह की तकलीफ ना होने दे, क्योंकि वे जानते थे कि हरिहर काका के आगे पीछे कोई नहीं है उनके अलावा और उनकी जो पंद्रह बीघे खेत हैं वो भी बाद में उन्हीं को संभालने हैं। कुछ दिनों तक वे हरिहर काका की खोज खबर लेती रही, फिर उन्हें कौन पूछने वाला। ठहर चौका लगाकर पंखा झुलाते हुए अपने मर्दों को अच्छे अच्छे व्यंजन खिलाती, हरिहर काका के आगे तो बची खुची चीजें आती। कभी कभी तो हरिहर काका को रूखा सूखा खाकर ही संतोष करना पड़ता। व्यंजन होता है अलग अलग तरह का अच्छा अच्छा खाना और संतोष कहा जाता है तृप्ति, प्रसन्नता या हर्ष को। तो जब हरिहर काका के भाइयों ने अपनी पत्नियों से कहा था कि हरिहर काका को किसी तरह की तकलीफ नहीं होनी चाहिए, तो कुछ दिनों तक तो वे हरिहर काका की खोज खबर लेती रही, यानी उन्हें टाइम पर खाना देती रही, उनकी देखभाल करती रही। लेकिन बाद में आखिरकार हरिहर काका को पूछने वाला था ही कौन। जो उनके भाइयों की पत्नियां थी वो ठहर चौका लगाती थी और पंखा झुलाते हुए अपने मर्दों को यानी हरिहर काका के भाइयों को अच्छा अच्छा खाना खिलाती थी और हरिहर काका के आगे जो बची खुची चीज़ें बच जाती थी वही आकर पटक देती थी। और कभी कभी तो हरिहर काका को रूखा सूखा खाना खाकर ही खुश रहना पड़ता था, क्योंकि अब हरिहर काका को देखने वाला कोई नहीं था, उन्हें अपने परिवार पर ही निर्भर रहना पड़ रहा था, तो वे कुछ नहीं कहते थे, वे रूखा सूखा खाकर भी खुश रहते थे। आगे कभी हरिहर काका की तबीयत खराब हो जाती तो मुसीबत में पड़ जाते। इतने बड़े परिवार में रहते हुए भी कोई उन्हें पानी देने वाला तक नहीं। सभी अपने कामों में मशगूल। बच्चे या तो पढ़ लिख रहे होते या धमा चौकड़ी मचाते। मर्द खेतों में गए होते, औरतें हाल पूछने भी नहीं आती। तबीयत होता है शरीर की स्थिति या मन की स्थिति, और मशगूल होता है व्यस्त होना, और धमा चौकड़ी कहा जाता है उछल कूद को।
तो अब लेखक बताते हैं कि अब जब हरिहर काका की कभी तबीयत खराब हो जाती या उनके शरीर में कोई गड़बड़ हो जाती या उनका मन थोड़ा खराब होता तो हरिहर काका के ऊपर मुसीबत के पहाड़ टूट जाते। क्यों? क्योंकि इतना बड़ा परिवार होते हुए भी कोई उन्हें पानी तक देने वाला नहीं होता था, क्योंकि सभी जो है अपने अपने कामों में व्यस्त होते थे। बच्चे या तो पढ़ लिख रहे होते थे या फिर उछल कूद मचाते रहते थे। जो मर्द होते थे घर के वो खेतों में गए रहते थे और जो औरतें थी वो तो पहले ही हालचाल पूछने नहीं आती थी। तो जो हरिहर काका हैं जब वे बीमार पड़ जाते थे तो उनके ऊपर समझो मुसीबतों का पहाड़ पड़ जाता था, उन्हें अपनी देखभाल स्वयं करनी पड़ती थी। दलान के कमरे में अकेले पड़े हरिहर काका को स्वयं उठकर अपनी ज़रूरतों की पूर्ति करनी पड़ती। ऐसे वक्त में अपनी पत्नियों को याद कर करके हरिहर काका की आंखें भर आती। भाइयों के परिवार के प्रति मोह भंग की शुरुआत इन्हीं क्षणों में हुई थी। दलान कहा जाता है बरामदे को और मोह भंग होता है प्रेम की भ्रांति का नाश। अब यहाँ पर लेखक बताते हैं कि जो हरिहर काका हैं वो बरामदे के कमरे में अकेले ही पड़े रहते थे और जब बीमार होते थे तो अपनी ज़रूरतों को उन्हें खुद ही स्वयं उठकर ही पूरा करना पड़ता था और ऐसे वक्त में उन्हें अपनी पत्नियों की बहुत याद आती थी और उनकी आंखें भर जाती थी, क्योंकि ऐसे वक्त में केवल पत्नियां ही होती है जो अपने पति की सेवा करती है। और भाइयों का जो परिवार है उनके प्रति जो हरिहर काका को लगता था कि वो उनसे प्यार करते हैं, वो उनके साथ पूरे प्रेम के साथ रह सकते हैं, उस प्रेम का जो नाश था वो इसी कारण से शुरू हो गया था, यहीं से इसी पल से शुरू हो गया था। यानी अब उन्हें लग रहा था कि उनके भाइयों का परिवार उनसे प्रेम नहीं करता है, केवल अपनी ज़रूरतों की वजह से उन्होंने उन्हें अपने पास रखा हुआ है। और फिर एक दिन तो विस्फोट ही हो गया। उस दिन हरिहर काका की सहन शक्ति जवाब दे गई। उस दिन शहर में क्लर्की करने वाले भतीजे का एक दोस्त गांव आया था। उसी के आगमन के उपलक्ष्य में दो तीन तरह की सब्जी, जायके, चटनी, रायता आदि बने थे। विस्फोट होता है फूट कर बाहर निकलना, आगमन होता है आने पर और उपलक्ष्य होता है संकेत। तो यहाँ पर लेखक बताते हैं कि एक दिन ऐसा हुआ कि जो हरिहर काका हैं उनके अंदर के जितने भी भाव थे वे फूट कर बाहर निकल आए और उस दिन जो है हरिहर काका की जो सहन शक्ति है वो जवाब दे गई। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उस दिन शहर में जो क्लर्की करने के लिए उनका भतीजा गया था उसका एक दोस्त जो है वो गांव आया था और उसी के आने की खुशी में, उसी के आने के संकेत में जो है दो तीन तरह की सब्जी, जायके, चटनी, रायता आदि बने हुए थे।
अब बीमारी से उठे हरिहर काका का मन स्वादिष्ट भोजन के लिए बेचैन था। मन ही मन उन्होंने अपने भतीजे के दोस्त की सराहना की, जिसके बहाने उन्हें अच्छी चीज़ें खाने को मिलने वाली थी। सराहना होता है प्रशंसा। तो अब अभी अभी जो हरिहर काका हैं वो बीमारी से उठे थे और बीमारी से उठने के बाद उनका मन जो है वो स्वादिष्ट खाने के लिए ललचा रहा था या बेचैन था। अब मन ही मन उन्होंने अपने जो भतीजा है उसके दोस्त की प्रशंसा की, क्योंकि उसी के बहाने से जो है उन्हें आज शायद अच्छी अच्छी चीज़ें खाने को मिलने वाली थी। लेकिन बातें बिल्कुल विपरीत हुई। सबों ने खाना खा लिया, उनको कोई पूछने तक नहीं आया। उनके तीन भाई खाना खाकर खलियान में चले गए। दवनी हो रही थी। वे इस बात के प्रति निश्चिंत थे कि हरिहर काका को तो पहले ही खिला दिया गया होगा। दवनी होता है गेहूं धान निकालने की प्रक्रिया और निश्चिंत होता है बेफिक्र। तो अब जब हरिहर काका को लग रहा था कि आज उन्हें भी स्वादिष्ट खाना मिलेगा, लेकिन जो बात है वो बिल्कुल उल्टी हुई। सबने खाना खा लिया और उनको कोई पूछने तक नहीं आया। उनके तीनों भाई जो है खाना खाकर खलियान चले गए थे, क्योंकि वहां पर क्या है, गेहूं और धान निकालने की प्रक्रिया शुरू हो रही थी। अब वे जो भाई हैं वो इस बात से बेफिक्र थे कि शायद हरिहर काका को तो उनकी पत्नियों ने पहले ही खाना खिला दिया होगा, इसलिए उन्होंने इस बात पर ध्यान नहीं दिया। अंत में हरिहर काका ने स्वयं दलान के कमरे से निकल हवेली में प्रवेश किया। तब उनके छोटे भाई की पत्नी ने रूखा सूखा खाना लाकर उनके सामने परोस दिया, भात, माँ और अचार। अब अंत में जब हरिहर काका बहुत परेशान हो गए कि उन्हें कोई पूछने नहीं आया, उन्हें किसी ने खाना नहीं दिया, तो वे अंत में खुद ही उठकर जो है बरामदे के कमरे से निकलकर हवेली में प्रवेश किया उन्होंने। तब जाके उनके जो छोटे भाई हैं उसकी पत्नी ने उन्हें रूखा सूखा खाना लाकर उनके सामने परोस दिया और उस खाने में क्या था, भात, माँ की दाल और अचार। बस हरिहर काका के बदन में तो जैसे आग लग गई। उन्होंने थाली उठाकर बीच आंगन में फेंक दी। झन की तेज आवाज के साथ आंगन में थाली गिरी, भात बिखर गया। विभिन्न घरों में बैठी लड़कियां, बहुएं सब एक साथ बाहर निकल आई। बस इतना होने की देर थी कि हरिहर काका के बदन में जैसे मानो आग लग गई। वे गुस्से से भर गए और उन्होंने वो थाली उठाई और बीच आंगन में फेंक दी। अब जब थाली आंगन में गिरी तो झन की तेज आवाज हुई और सारा जो भात था वो बिखर गया। अब घर में जितनी भी लड़कियां बहुएं बैठी हुई थी वे सब एक साथ जो है बाहर आ गई, क्योंकि जो आवाज़ थी वो इतनी ज़्यादा तेज़ थी।
हरिहर काका गरजते हुए हवेली से दलान की ओर चल पड़े। समझ रही हो कि मुफ्त में खिलाती हो तो अपने मन से यह बात निकाल देना, मेरे हिस्से के खेत की पैदावार इसी घर में आती है। अब हरिहर काका इतने गुस्से में थे कि वे गरजते हुए हवेली से बरामदे की ओर चल पड़े और जोर जोर से कहने लगे कि तुम क्या समझती हो कि तुम मुझे मुफ्त में खिला रही हो, तो जो ये बात है वो अपने मन से निकाल देना, क्योंकि जो मेरा हिस्सा है, जो मेरे पंद्रह बीघा खेत हैं, उसकी जो पैदावार है वो भी इसी घर में आती है। उसमें तो मैं दो चार नौकर रख लूँ, आराम से खाऊं, तब भी कमी नहीं होगी। मैं अनाथ और बेसहारा नहीं हूँ, मेरे धन पर तो तुम सब मौज कर रही हो, लेकिन अब मैं तुम सबको बताऊंगा आदि। अब हरिहर काका कह रहे थे कि अगर मैं उन खेतों में दो चार नौकर रख लूँ तो मैं आराम से बैठकर खा सकता हूँ, फिर भी कोई कमी नहीं होगी, और मैं अनाथ नहीं हूँ, मैं कोई बेसहारा नहीं हूँ, और तुम मेरे ही धन पर जो है मौज कर रही हो। लेकिन अब मैं तुम सबको बताऊंगा कि आखिर तुम लोगों ने मुझे समझ क्या रखा है, तुम मेरे साथ कैसा व्यवहार करती हो। इस तरह से जो है हरिहर काका चिल्लाते हुए जो है बरामदे की ओर चल पड़े थे। हरिहर काका जिस वक्त यह बात बोल रहे थे उस वक्त ठाकुरबाड़ी के पुजारी जी उनके दलान में ही विराजमान थे। वार्षिक हुमाग के लिए वह घी और शकील लेने आए थे। लौटकर उन्होंने महंत जी को विस्तार के साथ सारी बात बताई। विराजमान होता है उपस्थित और हुमाग होता है हवन में प्रयुक्त होने वाली सामग्री। तो जब हरिहर काका अपने छोटे भाई की पत्नी को वे वह सब बातें बोल रहे थे तो उस वक्त ठाकुरबाड़ी के जो पुजारी जी हैं वो उन्हीं के बरामदे में बैठे हुए थे, उपस्थित थे वहाँ पर, और वो वहाँ पर साल में जो हवन होता है उसमें प्रयुक्त होने वाली सामग्री के लिए घी और शकील लेने आए थे, घी और अनाज लेने आए थे। उन्होंने वो सब दृश्य वहाँ देखा और वे जब ठाकुरवारी लौटे तो उन्होंने महंत जी को जो है विस्तार के साथ सारी बात बताई कि वहाँ पर हरिहर काका के घर में क्या-क्या घटनाएं घटी। उनके कान खड़े हो गए। वह दिन उन्हें बहुत शुभ महसूस हुआ। उस दिन को उन्होंने ऐसे ही गुजर जाने देना उचित नहीं समझा। तत्क्षण टीका तिलक लगा कंधे पर रामनामी लिखी चादर डाली ठाकुरवारी से चल पड़े। कान खड़े हो जाना होता है सावधान होना और तत्क्षण होता है उसी समय। तो लेखक बताते हैं कि जब पुजारी जी ने महंत जी को वो सारी घटना बताई कि हरिहर काका के घर में क्या-क्या घटना घटी, तो जो महंत जी हैं वो सावधान हो गए, उनके कान खड़े हो गए और उन्हें ये दिन जो है बहुत ज़्यादा शुभ लगा, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। उस दिन को उन्होंने ऐसे ही जाने देना अच्छा नहीं समझा, इसलिए उन्होंने उसी समय क्या किया, टीका तिलक लगाया, कंधे पर नाम नामी लिखी हुई चादर डाली और ठाकुरवारी से चल पड़े।
संयोग अच्छा था, हरिहर के दलान तक नहीं जाना पड़ा, रास्ते में ही हरिहर मिल गए। गुस्से में घर से निकल वह खलियान की ओर जा रहे थे, लेकिन महंत जी ने उन्हें खलियान की ओर नहीं जाने दिया, अपने साथ ठाकुरवारी पर लेते आए। संयोग होता है किस्मत। अब जो महंत जी हैं उनकी किस्मत इतनी अच्छी थी कि उन्हें हरिहर के बरामदे तक नहीं जाना पड़ा, क्योंकि हरिहर जो हैं उन्हें रास्ते में ही मिल गए थे। गुस्से में जो है हरिहर अपने घर से निकलकर खलियान की ओर जा रहे थे जहां उनके भाई थे, लेकिन महंत जी ने क्या किया, उन्हें खेत जाने नहीं दिया और उन्हें अपने साथ ठाकुरवारी में लेते आए। अब महंत जी उन्हें अपने साथ ठाकुरवारी क्यों लेते आए? क्योंकि महंत जी के दिमाग में भी जो है कोई षड्यंत्र रच रहा था। अब महंत जी के दिमाग में क्या षड्यंत्र रच रहा था ये हम आगे जानते हैं। फिर एकांत कमरे में उन्हें बिठा खूब प्रेम से समझाने लगे, हरिहर यहाँ कोई किसी का नहीं है, सब माया का बंधन है। तू तो धार्मिक प्रवृत्ति का आदमी है, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि तुम इस बंधन में कैसे फंस गए। एकांत होता है खाली। अब हरिहर काका को जब महंत जी अपने साथ ठाकुरवारी ले आए तो वे जो हैं हरिहर काका को एक खाली कमरे में ले जाकर बिठा देते हैं और उन्हें बहुत ही ज़्यादा प्यार से समझाने लगते हैं कि हरिहर, मैं तो तुम्हें बहुत ज़्यादा समझदार आदमी मानता था और धार्मिक प्रवृत्ति वाला व्यक्ति समझता था, तुम जो है ऐसी माया के बंधन में, ऐसे पैसों के बंधन में कैसे फंस गए? मैं यह समझ नहीं पा रहा हूँ कि तुम इतने समझदार होते हुए भी ऐसे प्रेम जाल में कैसे फंस गए। ईश्वर में भक्ति लगाओ, उसके सिवाय तुम्हारा अपना कोई नहीं। पत्नी, बेटे, भाई, बंधु सब स्वार्थ के साथी हैं। जिस दिन उन्हें लगेगा कि तुमसे उनका स्वार्थ सधने वाला नहीं, उस दिन वे तुम्हें पूछेंगे तक नहीं। स्वार्थ कहा जाता है अपने मतलब को, यानी जो केवल अपने बारे में सोचता है। तो अब यहाँ पर महंत जी हरिहर काका को समझा रहे हैं कि उन्हें ईश्वर में भक्ति लगानी चाहिए, क्योंकि ईश्वर के सिवाय किसी का भी कोई अपना नहीं होता है। पति, पत्नी, बेटे, भाई, बंधु जितने भी रिश्तेदार होते हैं वे सब जो हैं अपने मतलब के लिए दूसरों के साथ जुड़े होते हैं। और जब उन्हें लगेगा कि हरिहर काका से उनका कोई भी स्वार्थ जो है अब नहीं बनने वाला है, उनका कोई भी काम हरिहर काका से अब नहीं बनने वाला है, तो वे उस दिन के बाद हरिहर काका को पूछेंगे तक नहीं। इसलिए ज्ञानी संत महात्मा ईश्वर के सिवाय किसी और में प्रेम नहीं लगाते। तुम्हारे हिस्से में पंद्रह बीघे खेत हैं, उसी के चलते तुम्हारे भाई के परिवार तुम्हें पकड़े हुए हैं।
अब यहाँ पर महंत जी हरिहर काका को अपनी ओर मिलाने के लिए और बातें बताते हैं कि जो ज्ञानी हैं, संत लोग हैं, महात्मा हैं, वे इसीलिए जो हैं ईश्वर की ओर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं, ईश्वर से इसीलिए प्रेम करते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि जो पूरी दुनिया है वो स्वार्थ पर टिकी हुई है, इसलिए वे ईश्वर से प्रेम करते हैं। और जो हरिहर काका के पंद्रह बीघे खेत हैं उसके चलते ही जो है उनके भाइयों का जो परिवार है वो हरिहर काका के साथ है। अगर हरिहर काका के पास वो पंद्रह बीघे खेत नहीं होते तो उनके भाई का परिवार उन्हें पूछता तक नहीं। तुम एक दिन कहकर तो देख लो कि अपना खेत उन्हें ना देकर दूसरे को लिख दोगे, वह तुमसे बोलना बंद कर देंगे, खून का रिश्ता खत्म हो जाएगा। तुम्हारे भले के लिए मैं बहुत दिनों से सोच रहा था, लेकिन संकोचवश नहीं कह रहा था। संकोचवश होता है झिझक के कारण। अब महंत जी हरिहर काका से कहते हैं कि तुम एक बार अपने परिवार वालों से ये कहकर देखो कि तुम अपना जो पंद्रह बीघे खेत है वो तुम उन्हें ना लिखकर किसी और को लिख रहे हो, किसी और को दे रहे हो, तो देखना तुम्हारे जो परिवार वाले हैं वो तुमसे बोलना तक भी बंद कर देंगे और जो तुम्हारा खून का रिश्ता है वो वहीं पर ख़त्म हो जाएगा। अब महंत जी कहते हैं कि मैं तुम्हारे भले के बारे में बहुत दिनों से सोच रहा था कि तुम्हें ये बातें बता दूं कि तुम्हारा परिवार तुमसे प्यार नहीं करता है, वो केवल लालच के कारण तुम्हारे साथ है, लेकिन मुझे कुछ झिझक हो रही थी इसलिए मैं तुमसे नहीं कह पा रहा था। आज कह देता हूँ, तुम अपने हिस्से का खेत ठाकुर जी के नाम लिख दो, सीधे बैकुंठ को प्राप्त करोगे। तीनों लोकों में तुम्हारी कीर्ति जगमगा उठेगी। जब तक चांद सूरज रहेंगे तब तक लोग तुम्हें याद करेंगे। बैकुंठ होता है स्वर्ग। बैकुंठ जो है वो भगवान विष्णु का स्थान भी कहा जाता है और कीर्ति होता है प्रसिद्धि या ख्याति। तो अब यहाँ पर जो हरिहर काका हैं उन्हें प्रलोभन दिया जा रहा है, लालच दिया जा रहा है कि मैं तुमसे कहता हूँ, यानी महंत जी जो हैं वो हरिहर काका से कह रहे हैं कि हरिहर काका अपने जो पंद्रह बीघा खेत हैं, अपने हिस्से के जो खेत हैं वो जो है ठाकुर जी को लिख दें, यानी ठाकुर जी के नाम कर दें। अगर वो ऐसा करते हैं तो उन्हें स्वर्ग की प्राप्ति होगी, तीनों लोकों में उनकी ख्याति होगी, प्रसिद्धि होगी, लोग उन्हें याद रखेंगे। कब तक? जब तक सूरज और चांद रहेंगे। ठाकुर जी के नाम पर जमीन लिख देना तुम्हारे जीवन का महादान होगा। साधु संत तुम्हारे पांव पखारेंगे, सभी तुम्हारा यशोगान करेंगे, तुम्हारा यह जीवन सार्थक हो जाएगा। अपनी शेष जिंदगी तुम इसी ठाकुर बारी में गुजारना, तुम्हें किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। पांव पखारना होता है पांव धोना।
अब यहाँ पर जो महंत जी हैं वो हरिहर काका को अपनी ओर लाने के लिए क्या-क्या प्रलोभन दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अगर वो ठाकुर जी के नाम अपनी ज़मीन लिख देते हैं तो ये उनके जीवन का सबसे बड़ा महादान होगा और उसके चलते जो है सभी जो साधु संत है वो उनके पाँव धोएंगे, उनका यशोगान करेंगे, यानी उन्हें सबसे सर्वोपरि मानेंगे और जो उनका जीवन है वो भी सार्थक हो जाएगा। और महंत जी हरिहर काका को ये भी बताते हैं कि अपनी ज़मीन ठाकुर जी के नाम लिख देने के बाद वो ठाकुरवारी में ही रहेंगे और उन्हें वहाँ पर किसी चीज़ की भी कमी नहीं होगी। एक मांगोगे तो चार हाजिर की जाएगी, हम तुम्हें सराखों पर बिठा रखेंगे, ठाकुर जी के साथ साथ तुम्हारी आरती भी लगाएंगे, भाई का परिवार तुम्हारे लिए कुछ नहीं करेगा। अब महंत जी कहते हैं कि तुम अगर एक चीज़ मांगोगे तो तुम्हारे सामने चार चीज़ें हाजिर कर दी जाएगी। हम लोग जो हैं तुम्हें सर आंखों पर बिठा के रखेंगे, यानी तुम्हारी हर इच्छा को राजा की तरह पूरी करेंगे और तुम्हारी भी जो है ठाकुर जी के साथ साथ आरती उतारेंगे, यानी तुम्हें भी भगवान का दर्जा देंगे। और जो तुम्हारे भाई के परिवार हैं वो तुम्हारे लिए ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे। पता नहीं पूर्व जन्म में तुमने कौन सा पाप किया था कि तुम्हारी दोनों पत्नियां अकाल मृत्यु को प्राप्त हुई, तुमने औलाद का मुंह तक नहीं देखा। अब महंत जी कहते हैं कि शायद जो है तुमने पूर्व जन्म में यानी पहले जन्मों में कुछ ऐसे पाप किए थे कि जो तुम्हारी दोनों पत्नियां हैं वो अकाल मृत्यु यानी मृत्यु से पहले ही मृत्यु को प्राप्त हो गई और तुमने जो है अपनी औलाद का मुंह तक नहीं देखा, यानी तुम्हारी कोई औलाद नहीं है। ये शायद तुम्हारे पूर्व जन्म का कोई पाप है। अपना यह जन्म तुम अकारथ ना जाने दो, ईश्वर को एक भर दोगे तो दस भर पाओगे। मैं अपने लिए तो तुमसे मांग नहीं रहा हूँ, तुम्हारा यह लोक और परलोक दोनों बन जाए इसकी राह मैं तुम्हें बता रहा हूँ। अकारथ होता है अकारण। अब महंत जी और हरिहर काका को समझाते हैं कि तुम जो है अपना ये जन्म जो है अकारण ही ऐसे ही मत जाने दो। तुम जो है अगर ईश्वर को एक चीज़ दोगे तो ईश्वर तुम्हें दस चीज़ें वापस लौटा कर देंगे। अब महंत जी यहाँ पर बड़ी चालाकी से कहते हैं कि मैं अपने लिए तो कुछ नहीं मांग रहा हूँ, मतलब मैं तो केवल ये कह रहा हूँ कि तुम ठाकुरवारी के नाम जो है अपनी ज़मीन लिख लो, ये तो नहीं कह रहा कि मेरे नाम लिख लो। और मैं ये चाह रहा हूँ कि तुम्हारा ये लोक और परलोक यानी जहाँ तुम अभी रह रहे हो ये संसार, और जब तुम मरने के बाद स्वर्ग जाओगे वहाँ पर भी जो है तुम राज करो, और मैं तुम्हें इसकी राह दिखा रहा हूँ, रास्ता दिखा रहा हूँ कि तुम्हारा ये लोक और परलोक दोनों ही सुखी हो जाए। हरिहर देर तक महंत जी की बातें सुनते रहे। महंत जी की बातें उनके मन में बैठती जा रही थी। ठीक ही तो कह रहे हैं महंत जी, कौन किसका है। पंद्रह बीघे खेत की फसल भाइयों के परिवार को देते हैं, तब तो कोई पूछता नहीं। अगर कुछ ना दें तब क्या हालत होगी। उनके जीवन में तो यह स्थिति है, मरने के बाद कोई उन्हें याद करेगा।
अब हरिहर काका जो हैं बहुत देर तक महंत जी की ये सारी बातें सुनते रहे जो महंत जी हरिहर काका को समझा रहे थे, और महंत जी की जो सारी बातें हैं वो हरिहर काका के मन में बैठती जा रही थी। और वो ये सोच रहे थे कि जो महंत जी हैं वो ठीक ही तो कह रहे हैं कि यहाँ पर कौन किसका है, क्योंकि पंद्रह बीघे खेत की जितनी भी फसल थी वो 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 सब वो भाइयों के परिवार को तो देते ही थे, लेकिन फिर भी उन्हें कोई नहीं पूछता था। और अगर वो पंद्रह बीघे खेत की थोड़ी सी भी फसल उन्हें ना दें फिर तो ना जाने उनकी क्या हालत होगी। अब उनके जीवन की स्थिति ऐसी थी कि शायद मरने के बाद उन्हें कोई याद भी नहीं करेगा। सीधे सीधे उनके खेत हड़प जाएंगे, ठाकुर जी के नाम लिख देंगे तो पुश्तों तक लोग उन्हें याद करेंगे। अब तक के जीवन में तो ईश्वर के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया, अंतिम समय में यह बड़ा पुण्य कमा लें। हड़प करना होता है बेईमानी से ले जाना। तो अब हरिहर काका आगे सोच रहे थे कि उनके बारे में सभी परिवार वाले कुछ नहीं सोचेंगे, उनके बारे में कुछ नहीं करेंगे और मरने के बाद उन्हें याद करना तो दूर, जो उनके खेत हैं उन्हें बेईमानी से हड़प लेंगे। और ठाकुर जी के नाम अगर वो अपने खेतों को लिख देते हैं तो पुश्तों तक यानी आने वाली पीढ़ियां भी जो है उन्हें याद करेगी। और अब तक के जीवन में हरिहर काका ने ईश्वर के लिए कोई बड़ा काम किया नहीं था, तो वे चाहते थे कि शायद अंतिम समय में मैं ये बड़ा पुण्य कमा सकता हूँ। लेकिन यह सोचते हुए भी हरिहर काका का मुंह खुल नहीं रहा था। भाई का परिवार तो अपना ही होता है, उनको ना देकर ठाकुरबारी को दे देना उनके साथ धोखा और विश्वासघात होगा। अब हरिहर काका भले ही ये सब चीज़ें सोच रहे थे, लेकिन फिर भी वे अपने मुंह से कुछ बोल नहीं पा रहे थे, उनका मुंह खुल नहीं रहा था बात करने को। लेकिन वे ये भी सोच रहे थे कि जो भाइयों का परिवार है वो भी तो अपना ही होता है, अगर मैं अपनी ज़मीन उन्हें नहीं दूंगा तो उनके साथ धोखा और विश्वासघात होगा। अपनी बात समाप्त कर महंत जी प्रतिक्रिया जानने के लिए हरिहर की ओर देखने लगे। उन्होंने मुंह से तो कुछ नहीं कहा, लेकिन उनके चेहरे के परिवर्तित भाव महंत जी की अनुभवी आंखों से छिपे ना रह सके। प्रतिक्रिया होती है प्रतिकार, बदला या क्रिया के विरोध में होने वाली घटना, और परिवर्तित होता है बदला हुआ। तो अब जब महंत जी ने अपनी बात समाप्त कर दी, अपनी पूरी बात कह दी, हरिहर काका को समझा दिया अपनी ओर से, तो वे हरिहर काका की ओर देखने लगे कि वे क्या प्रतिक्रिया देते हैं या फिर उनका क्या विरोध होता है। अब ये जानने के लिए जब वो उनकी ओर देख रहे थे तो उन्होंने अपने मुंह से तो कुछ नहीं कहा, लेकिन उनके चेहरे के, हरिहर काका के चेहरे का जो बदला हुआ रूप था उसको देखकर महंत जी जो हैं वो खुश हो गए, क्योंकि उनके चेहरे से साफ दिख रहा था कि वो थोड़ी दुविधा में पड़ गए हैं और शायद ठाकुरवारी को अपनी ज़मीन लिख देंगे। वो कौन सोच रहा था? महंत जी।
अपनी सफलता पर महंत जी को बहुत खुशी हुई। उन्होंने सही जगह वार किया है। इसके बाद उसी वक्त ठाकुरवारी के दो सेवकों को बुलाकर आदेश दिया कि एक साफ सुथरे कमरे में पलंग पर बिस्तरा लगाकर उनके आराम का इंतजाम करे। इंतजाम होता है प्रबंध करना। अब जब महंत जी को लग रहा था कि जो उनकी योजना है वो सफल हो गई है क्योंकि उन्होंने सही जगह पर वार किया है, तो वे बहुत ज़्यादा खुश हो गए और उन्होंने उसी वक्त जो है ठाकुरवारी में दो सेवकों को बुलाया और उनको कहा कि एक साफ सुथरे कमरे पर में जो है एक पलंग पर बिस्तरा लगा दो और हरिहर काका के आराम करने का प्रबंध कर दो। फिर तो महंत जी के कहने में जितना समय लगा था उससे कम समय में ही सेवकों ने हरिहर काका के मना करने के बावजूद उन्हें एक सुंदर कमरे में पलंग पर जा लिटाया। अब जब महंत जी ने उन दो सेवकों को आदेश दिया, उसमें आदेश देने में जितना समय लगा था उससे भी कम समय में जो है सेवकों ने बिस्तर तैयार कर दिया और जब हरिहर काका मना कर रहे थे उसके बावजूद भी जो है उनको पलंग पर ले जाकर लिटा दिया। और महंत जी उन्होंने पुजारी जी को यह समझा दिया कि हरिहर काका के लिए विशेष रूप से भोजन की व्यवस्था करे। हरिहर काका को महंत जी एक विशेष उद्देश्य से ले गए थे, इसलिए ठाकुरवारी में चहल पहल शुरू हो गई। अब जो महंत जी हैं उन्होंने पुजारी जी से कह दिया था, उन्हें समझा दिया था कि हरिहर काका के लिए जो है विशेष रूप से अच्छे भोजन की व्यवस्था की जाए। अब हरिहर काका को महंत जी जो है एक विशेष उद्देश्य से ठाकुरबारी में लाए थे, ये सभी जानते थे, इसलिए ठाकुरबारी में क्या है चहल पहल शुरू हो गई थी। अब वो विशेष उद्देश्य क्या था, वो चाहते थे कि उनकी जो पंद्रह बीघे ज़मीन है वो ठाकुरबारी के नाम लिख दें। इधर शाम को हरिहर काका के भाई जब खलियान से लौटे तब उन्हें इस घटना का पता चला। पहले तो अपनी पत्नियों पर वे खूब बरसे, फिर एक जगह बैठकर चिंतामग्न हो गए। हालांकि गांव के किसी व्यक्ति ने भी उनसे कुछ नहीं कहा था। चिंतामग्न होता है सोच में पड़ना। अब शाम जब हुई, जब हरिहर काका के भाई लोग खलियान से वापस आए तब उन्हें पूरी दुर्घटना का पता चला कि घर में क्या क्या घटा है। अब जब उन्हें पता चला तो उन्होंने सबसे पहले तो अपनी पत्नियों को खूब डांटा और फिर एक जगह पर बैठकर वे सोच में पड़ गए। अब ऐसी बात नहीं थी कि गांव वालों ने उनसे कुछ कहा था, लेकिन फिर भी वे सोच में पड़ गए थे। महंत जी ने हरिहर काका को क्या क्या समझाया है इसकी भी जानकारी उन्हें नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद उनका मन शंकालु और बेचैन हो गया। दरअसल बहुत सारी बातें ऐसी होती है जिनकी जानकारी बिना बताए ही लोगों को मिल जाती है। शंकालु होता है संदेह करने वाला या शक करने वाला और बेचैन होता है व्याकुल।
अब महंत जी ने हरिहर काका को क्या क्या समझाया था ये सब भी जो है उनके भाई नहीं जानते थे, लेकिन उसके बावजूद भी जो है उनके भाइयों का जो मन था वो संदेह कर रहा था, उन्हें शक हो रहा था, उन्हें व्याकुलता हो रही थी, उन्हें बेचैनी हो रही थी कि आखिरकार महंत जी जो हैं हरिहर काका को अपने साथ क्यों ले गए हैं। और दरअसल कुछ ऐसी बातें होती है जिनकी जानकारी जो है बिना बताए ही लोगों को हो जाती है, कोई उन्हें बताए या ना बताए उन्हें फिर भी उसके ऊपर शंका हो ही जाती है। शाम घिरते घिरते हरिहर काका के तीनों भाई ठाकुरवारी पहुंचे। उन्होंने हरिहर काका को वापस घर चलने के लिए कहा। इससे पहले कि हरिहर काका कुछ कहते, महंत जी बीच में आ गए। आज हरिहर को यहीं रहने दो, बीमारी से उठा है, इसका मन अशांत है, ईश्वर के दरबार में रहेगा तो शांति मिलेगी। अब जब शाम बहुत गहरी होती चली गई तो हरिहर काका के जो तीनों भाई हैं वो ठाकुरवारी पहुंच गए। क्यों? क्योंकि वे हरिहर काका को वहां से वापस लाना चाहते थे। अब इससे पहले हरिहर काका अपने भाइयों से बात करते महंत जी बीच में आ गए। अब महंत जी नहीं चाहते थे कि हरिहर काका वापस जाए और अपना मन बदल लें, तो महंत जी बीच में आकर कहते हैं कि आज जो है हरिहर को यहीं पर रहने दो, क्योंकि ये बीमारी से अभी अभी उठे हैं और इनका मन जो है वो बहुत ज़्यादा अशांत है। अब ईश्वर के दरबार में रहेंगे तो इन्हें शांति मिलेगी। अब देखिए जो महंत जी है वो कितने चालाक हैं, वे हरिहर काका को अपने पास रखने के लिए क्या क्या बहाने बना रहे हैं। लेकिन उनके भाई उन्हें घर चलने के लिए जिद करने लगे, जिस पर ठाकुरवारी के साधु संत उन्हें समझाने लगे। वहां उपस्थित गांव के लोगों ने भी कहा कि एक रात ठाकुरवारी में रह जाएंगे तो क्या हो जाएगा। अंततः भाइयों को निराश होकर वहां से लौटना पड़ा। लेकिन जब महंत जी हरिहर काका को वहीं ठहरने पर कह रहे थे तो वहां पर उनके भाइयों ने जिद की कि वे हरिहर काका को अपने साथ ले जाना चाहते हैं। लेकिन ठाकुरवारी के जो साधु संत थे वे भी जो हैं हरिहर काका के भाइयों को समझाने लगे और वहां पर जो गांव के लोग उपस्थित थे उन्होंने भी कहा कि अगर एक रात हरिहर काका ठाकुरवारी में रह जाते हैं तो क्या बिगड़ जाएगा। अब जब सभी लोग ये सब कहने लगे तो उनके भाइयों को जो है निराश होकर अपने घर लौटना पड़ा और हरिहर काका को वहीं ठाकुरवारी में छोड़ना पड़ा। रात में हरिहर काका को भोग लगाने के लिए जो मिष्ठान और व्यंजन मिले वैसे उन्होंने कभी नहीं खाए थे। घी टपकते मालपुए, रस बुनिया, लड्डू, छेने की तरकारी, दही, खीर। मिष्ठान होता है मिठाई और व्यंजन होता है तरह तरह का भोजन। अब रात को जब हरिहर काका को भोजन दिया गया तो उसमें ऐसी ऐसी चीज़ें थी जो हरिहर काका ने कभी नहीं खाई थी। जैसे घी टपकते मालपुए थे, रसबुनिया थे, लड्डू थे, छेने की तरकारी थी, दही थी, खीर थी और भी बहुत सारी चीज़ें थी जो हरिहर काका ने कभी पहले नहीं खाई थी। पुजारी जी ने स्वयं अपने हाथों से खाना परोसा था। पास में बैठे महंत जी धर्म चर्चा से मन में शांति पहुंचा रहे थे। एक ही रात में ठाकुरवारी में जो सुख शांति और संतोष पाया वह अपने अब तक के जीवन में उन्होंने नहीं पाया था।
अब जो भोजन था वो पुजारी जी ने खुद ही जो है हरिहर काका को अपने हाथों से परोसा था और साथ में बैठे हुए महंत जी जो हैं वो धर्म पर चर्चा करके उनके मन को शांति पहुंचा रहे थे। अब एक ही रात में ठाकुरवारी में हरिहर काका ने इतनी सुख शांति और संतोष पाया था जो उन्होंने अपने जीवन में अब तक कभी नहीं पाया था। इधर तीनों भाई रात भर सो नहीं सके। भावी आशंका उनके मन को मथती रही। पंद्रह बीघे खेत, इस गांव की उपजाऊ जमीन, दो लाख से अधिक की संपत्ति अगर हाथ से निकल गई तो फिर वह कहीं के ना रहेंगे। भावी आशंका होती है भविष्य की चिंता, मथना होता है बार बार सोचना। अब उधर तो हरिहर काका खुश थे, संतोष में थे, लेकिन इधर जो है तीनों भाई रात भर सो नहीं पाए। क्यों नहीं सो पाए? क्योंकि उन्हें जो अपने भविष्य की चिंता थी वो उनके मन को बार बार सोचने पर मजबूर कर रही थी। वो क्या सोच रहे थे कि वो पंद्रह बीघे खेत, इस गांव की इतनी उपजाऊ जमीन, दो लाख से अधिक की संपत्ति अगर उनके हाथ से निकल जाती है तो फिर वे कहीं के नहीं रहेंगे। यानी वो अभी भी हरिहर काका के बारे में न सोचकर उस पंद्रह बीघे खेतों के बारे में ही सोच रहे थे। सुबह तड़के ही तीनों भाई पुनः ठाकुरबारी पहुंचे। हरिहर काका के पांव पकड़ रोने लगे। अपनी पत्नियों की गलती के लिए माफी मांगी और उन्हें दंड देने की बात कही। साथ ही खून के रिश्ते की माया फैलाई। हरिहर काका का दिल पसीज गया। वह पुनः वापस घर लौट आए। दिल पसीजना होता है मन में दया का भाव जागना। तो जैसे ही सुबह हुई तीनों भाई फिर से ठाकुरबारी पहुंच गए और उन्होंने हरिहर काका के पांव पकड़ लिए और रोने लगे। उन्होंने अपनी पत्नियों की गलती के लिए उनसे माफी मांगी और उन्हें सांत्वना दी कि वे उन्हें दंड जरूर देंगे। और उन्होंने फिर साथ में अपने खून के रिश्ते की माया भी फैलाई, यानी उन्होंने कहा कि हम भाई हैं और भाइयों से इस तरह से दूर नहीं जाते, भाइयों से इस तरह से झगड़ा नहीं करते, इस तरह से घर छोड़कर नहीं जाते। यानी इस तरह की जो है उन्होंने वहाँ पर बातें फैलाई और हरिहर काका का मन भी जो है दया से भर गया ये बातें सुनकर और वे वापस घर लौट आए। लेकिन यह क्या, इस बार अपने घर पर जो बदलाव उन्होंने लक्ष्य किया उसने उन्हें सुखद आश्चर्य में डाल दिया। घर में छोटे बड़े सब उन्हें सराखों पर उठाने को तैयार। भाइयों की पत्नियों ने उनके पांव पर माथा रख गलती के लिए क्षमा याचना की। अब जब हरिहर काका वहां से वापस आए तो उन्होंने घर में ऐसा बदलाव पाया जिससे वे बहुत ज़्यादा खुश हो गए और बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित भी हो गए। क्यों? क्योंकि जो छोटे बड़े थे घर के, जो उनका पहले बिल्कुल ध्यान नहीं रखते थे, अब वो उन्हें सर आंखों पर उठाने के लिए तैयार हो गए थे। और भाइयों की पत्नियां जो उन्हें बिल्कुल पूछने नहीं आती थी, उन्हें रूखा सूखा खाना देती थी, उनके पांव पर माथा रखकर जो है उनसे अपनी गलती की क्षमा याचना करने लगी, उनसे क्षमा मांगने लगी।
फिर उनकी आवभगत और जो खातिर शुरू हुई वैसी खातिर किसी के यहाँ मेहमान आने पर भी नहीं होती होगी। उनकी रुचि और इच्छा के मुताबिक दोनों जून खाना नाश्ता तैयार, पांच महिलाएं उनकी सेवा में मुस्तैद, तीन भाइयों की पत्नियां और दो उनकी बहुएं। अब उसके बाद जो हरिहर काका की आने जाने, उनकी खातिर जो भी उनके लिए शुरू हुआ, उनकी सेवाएं शुरू हुई, वो जो है किसी के यहाँ पर मेहमान की भी नहीं होती होगी, यानी उनकी बहुत ज़्यादा जो है सब इज्जत करने लगे, सब उनका सम्मान करने लगे और उनकी रुचि और उनकी इच्छा के अनुसार ही जो है दोनों समय का खाना बनने लगा। अब पांच पांच जो महिलाएं थी वो उनकी सेवा में लगी रहती थी। पांच महिलाएं कौन? तीन जो है उनके भाइयों की पत्नियां और दो जो हैं उन भाइयों की बहुएं। हरिहर काका आराम से दलान में पड़े रहते, जिस किसी चीज़ की इच्छा होती आवाज़ लगाते ही हाजिर। वे समझ गए थे कि यह सब महंत जी के चलते ही हो रहा है, इसलिए महंत जी के प्रति उनके मन में आदर और श्रद्धा के भाव निरंतर बढ़ते जा रहे थे। अब हरिहर काका जो है आराम से अपने बरामदे में पड़े रहते थे। उन्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत होती तो वे सिर्फ आवाज़ लगाते थे और वो चीज़ हाजिर हो जाती थी। लेकिन वे समझ गए थे कि ये सब जो है महंत जी के कारण ही हो रहा है। अब इसलिए उनके मन में जो है महंत जी के प्रति जो आदर था और श्रद्धा थी उसके भाव जो है वो बढ़ते ही जा रहे थे, यानी वो महंत जी के प्रति बहुत ज़्यादा आदरवान और श्रद्धावान हो गए थे। बहुत बार ऐसा होता है कि बिना किसी के कुछ बताए गांव के लोग असली तथ्य से स्वयं वाकिफ हो जाते हैं। हरिहर काका की इस घटना के साथ ऐसा ही हुआ। दरअसल लोगों की जुबान से घटनाओं की जुबान ज़्यादा पैनी और असरदार होती है। असली तथ्य होता है वास्तविक घटना और वाकिफ होता है परिचित होना। अब बहुत बार आपने भी ऐसा देखा होगा कि बिना कुछ बताए ही लोगों को असली बात का पता चल जाता है। अब हरिहर काका की घटना में भी ऐसा ही हुआ। असल में जो लोगों की जुबान होती है वो घटना की जुबान से ज़्यादा असरदार होती है, यानी जो लोग कहते हैं वो घटना से ज़्यादा असर दिखाता है। घटनाएं स्वयं ही बहुत कुछ कह देती हैं, लोगों के कहने की ज़रूरत नहीं रहती। ना तो गांव के लोगों से महंत जी ने ही कुछ कहा था और ना ही हरिहर काका के भाइयों ने ही। इसके बावजूद गांव के लोग सच्चाई से अवगत हो गए थे। अवगत होता है जाना हुआ। अब जो घटनाएं हैं वो बहुत बार स्वयं ही सब कुछ कह देती है। अब हरिहर काका के मामले में भी ऐसे ही हुआ था कि ना तो गांव के लोगों को महंत जी ने कुछ बताया था और ना ही हरिहर काका के भाइयों ने कुछ बताया था, लेकिन उसके बावजूद भी गांव के लोग जो है सच्चाई से अवगत हो गए थे, उन्हें सच्चाई का पता चल गया था।
फिर तो गांव की बैठकों में बातों का जो सिलसिला चल निकला उसका कहीं कोई अंत नहीं, हर जगह उन्हीं का प्रसंग शुरू। कुछ लोग कहते कि हरिहर को अपनी ज़मीन ठाकुर जी के नाम लिख देनी चाहिए, इससे उत्तम और कुछ नहीं, इससे कीर्ति भी अचल बनी रहती है। कीर्ति होता है प्रसिद्धि और ख्याति, और अचल होता है गतिहीन, यानी जो हिले नहीं, जो अटल हो। फिर जब भी उसके बाद गांव में बैठकें होती, यानी जब भी गांव के लोग इकट्ठे बैठते, तो बातों का सिलसिला ऐसे शुरू होता कि वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता और हर जगह जो है हरिहर काका का ही प्रसंग शुरू हो जाता। और कुछ लोग ये कहते कि हरिहर काका को अपनी ज़मीन ठाकुर जी के नाम लिख देनी चाहिए, क्योंकि इससे ज़्यादा अच्छी बात और कुछ नहीं होगी, क्योंकि इससे क्या होगा, उनकी ख्याति जो है, उनकी जो प्रसिद्धि है वो बिल्कुल अटल हो जाएगी, यानी लोग उन्हें सदियों तक याद रखेंगे। इसके विपरीत कुछ लोगों की मान्यता यह थी कि भाइयों का परिवार तो अपना ही होता है, अपनी जायदाद उन्हें ना देना उनके साथ अन्याय करना होगा, खून के रिश्ते के बीच दीवार बनानी होगी। अब इसके उल्टे कुछ लोग ऐसे भी थे जो ये कहते थे कि जो भाइयों का परिवार है वो भी तो अपना परिवार होता है, अब अपनी जायदाद जो है अपने भाइयों को ना देकर किसी और को देना भाइयों के साथ अन्याय होगा और खून के रिश्ते के बीच जो है ये बात ऐसी होगी जैसे दीवार बनाने वाली बात होती है। जितने मुंह उतनी बातें, ऐसा ज़बरदस्त मसाला पहले कभी नहीं मिला था, इसलिए लोग मौन होना नहीं चाहते थे। अपने अपने तरीके से समाधान ढूंढ रहे थे और प्रतीक्षा कर रहे थे कि कुछ घटित हो। हालांकि ऐसे क्रम में बातें गर्माहट भरी भी होने लगी थी। समाधान होता है उपाय। अब जितने मुंह होते हैं बातें उतनी होती हैं, यानी जितने भी लोग होते हैं वो अपनी तरह से अपनी बात को रखते हैं। और ऐसा ज़बरदस्त मसाला पहले कभी गांव वालों को नहीं मिला था, इसलिए कोई भी चुप नहीं रहना चाहता था। जब भी जिसको मौका मिलता वो हरिहर काका के बारे में अपने हिसाब से उपाय ढूंढने लग जाता कि उन्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और सब लोग ये इंतज़ार करते रह रहे थे कि कुछ ना कुछ ज़रूर घटित होगा, कोई ना कोई घटना ज़रूर घटेगी। और कभी-कभी ऐसे क्रम में जो है बातें गर्माहट भरी हो जाती थी, यानी लड़ाई झगड़े तक पहुंच जाती थी। लोग प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप में दो वर्गों में बंटने लगे थे। कई बैठकों में दोनों वर्गों के बीच आपस में तू तू मैं मैं भी होने लगी। एक वर्ग के लोग चाहते थे कि हरिहर अपने हिस्से की जमीन ठाकुर जी के नाम लिख दे। प्रत्यक्ष होता है जो सामने दिखाई दे और परोक्ष होता है जो सामने ना दिखाई दे। अब हरिहर काका के मामले में जो गांव के लोग थे वो या तो सामने सबके सामने जो है ये कह रहे थे कि हरिहर काका को ये करना चाहिए या वो करना चाहिए, या फिर कुछ लोग ऐसे थे जो सामने तो कुछ नहीं कहते थे लेकिन फिर भी दो वर्गों में लोग बंट ज़रूर गए थे।
और जब बैठकें होती थी तो ये जो दो वर्ग होते थे, एक कहता था कि हरिहर काका को ज़मीन ठाकुरवारी के नाम लिखनी चाहिए और दूसरा वर्ग कहता था कि उन्हें भाइयों के नाम लिखनी चाहिए। तो इन दोनों वर्गों के बीच में बैठकों में तू तू मैं मैं भी हो जाती थी, यानी गाली गलोच या झगड़ा भी शुरू हो जाता था। अब एक वर्ग के जो लोग थे वो ये चाहते थे कि जो हिस्सा है हरिहर काका का वो ठाकुर जी के नाम लिख देना चाहिए। तब यह ठाकुरबारी न सिर्फ इलाके की ही सबसे बड़ी ठाकुरबारी होगी, बल्कि पूरे राज्य में इसका मुकाबला कोई दूसरी ठाकुरबारी नहीं कर सकेगी। इस वर्ग के लोग धार्मिक संस्कारों के लोग थे, साथ ही किसी न किसी रूप में ठाकुरबारी से जुड़े हैं। अब वो चाहते थे कि अगर हरिहर काका अपनी ज़मीन को ठाकुरवारी के नाम लिख देते हैं तो जो ये ठाकुरवारी है वो केवल इस इलाके की ही नहीं बल्कि इस पूरे राज्य की सबसे बड़ी ठाकुरवारी होगी और उसके बराबर बड़ी ठाकुरवारी कोई दूसरी नहीं रहेगी। अब जो ऐसा मानते थे वो वर्ग कौन सा था? वो धार्मिक संस्कारों वाला वर्ग था और किसी ना किसी रूप में वो ठाकुरवारी से भी जुड़े हुए थे, इसलिए वो चाहते थे कि हरिहर काका अपनी ज़मीन ठाकुरवारी के नाम लिख दें। असल में जब सुबह शाम ठाकुर जी को भोग लगाया जाता है तब साधु संतों के साथ गांव के कुछ पेटू और चटोर किस्म के लोग प्रसाद पाने के लिए वहां जुट जाते हैं। ये लोग इसी वर्ग के हिमायती थे। हिमायती होता है तरफदारी करने वाला या पक्षपाती। अब असल में जो लोग ये चाहते थे कि जो हरिहर काका हैं वो अपनी ज़मीन ठाकुर जी के नाम लिख दें, वो असल में वे लोग थे जो सुबह शाम ठाकुरवारी में जब ठाकुर जी को भोग लगाया जाता था उस समय जो साधु संतों के साथ जो है गांव में पेटू और चटोर किस्म के जो लोग थे जो वहाँ पर प्रसाद पाने के लिए जुट जाते थे और इस वर्ग के हिमायती थे, यानी तरफदारी करने वाले थे कहाँ की, ठाकुरवारी के। वो चाहते थे कि हरिहर काका ठाकुरवारी के नाम ज़मीन लिख दें। दूसरे वर्ग में गांव के प्रगतिशील विचारों वाले लोग तथा वैसे किसान हैं जिनके यहाँ हरिहर जैसे औरत मर्द पल रहे होते हैं। गांव का वातावरण तनावपूर्ण हो गया था और लोग कुछ घटित होने की प्रतीक्षा करने लगे थे। अब जो दूसरा वर्ग था जो चाहता था कि हरिहर काका अपनी ज़मीन अपने भाइयों के नाम लिख दें, वो जो है ऐसे किसान थे जिनके यहाँ पर हरिहर काका जैसे या तो औरतें होती है या मर्द होते हैं जो पल रहे होते हैं, जिनके हिस्से में कुछ ज़मीन होती है और वे चाहते हैं कि हरिहर काका जो हैं अपनी ज़मीन अपने भाइयों के परि-, परिवार को लिख दें। अब गांव का वातावरण ऐसे में बहुत ज़्यादा तनावपूर्ण हो गया था और लोग जो है इस प्रतीक्षा में थे, इस इंतज़ार में थे कि कोई घटना ज़रूर घटे। इधर भावी आशंकाओं के मद्देनज़र रखते हुए हरिहर काका के भाई उनसे यह निवेदन करने लगे कि अपनी ज़मीन वे उन्हें लिखते, उनके सिवा उनका और अपना है ही कौन। इस विषय पर हरिहर काका ने एकांत में मुझसे काफ़ी देर तक बात की। सिवाय होता है अलावा।
अब भावी आशंकाओं को या फिर भविष्य की चिंताओं को मद्देनज़र रखते हुए हरिहर काका के जो भाई थे वो उनसे निवेदन करने लगे कि वे अपनी ज़मीन को जो है अपने भाइयों के नाम लिखते, क्योंकि उन्हें अब आशंका होने लगी थी, उन्हें अब संदेह होने लगा था कि कहीं हरिहर काका लोगों की बातों में आकर या महंत जी की बातों में आकर अपनी ज़मीन को ठाकुरवारी के नाम ना लिखते। और वे उनसे कहते रहते थे कि उनके सिवाय उनका अपना है ही कौन, यानी उनके भाई ही उनके अपने हैं। अब इस विषय में जो है हरिहर काका ने लेखक से अकेले में बहुत देर तक बहुत सारी बातें की। अंततः हम इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि जीते जी अपनी जायदाद का स्वामी किसी और को बनाना ठीक नहीं होगा, चाहे वह अपना भाई या मंदिर का महंत ही क्यों ना हो। निष्कर्ष होता है परिणाम। अब अंत में हरिहर काका और लेखक जो है इस नतीजे पर पहुंचते हैं, इस परिणाम पर पहुंचते हैं कि जीते जी जो है अपनी जायदाद को किसी और के नाम नहीं लिखना चाहिए, ये सही नहीं होगा, फिर चाहे वो उनका अपना भाई हो या मंदिर का महंत ही क्यों ना हो। हमें अपने गांव और इलाके के वे कुछ लोग याद आए जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में ही अपनी जायदाद अपने अधिकारियों या किसी अन्य को लिख दी थी, लेकिन उसके बाद उनका जीवन कुत्ते का जीवन हो गया, उन्हें कोई पूछने वाला नहीं रहा। अब जब लेखक और हरिहर काका बात कर रहे थे, जब वो इस बात का निर्णय ले रहे थे कि उन्हें क्या करना चाहिए, तो उन्हें कुछ ऐसे लोग याद आए जिन्होंने अपनी ही ज़िंदगी में जो है अपनी जायदाद अपने उत्तराधिकारियों को या किसी और को लिख दी थी, लेकिन उसके बाद उनका जो जीवन था वो कुत्तों का सा जीवन हो गया था, यानी उन्हें पूछने वाला भी कोई नहीं था। हरिहर काका बिल्कुल अनपढ़ व्यक्ति हैं, फिर भी इस बदलाव को उन्होंने समझ लिया और यह निश्चय किया कि जीते जी किसी को ज़मीन नहीं लिखेंगे। अपने भाइयों को समझा दिया, मर जाऊंगा तो अपने आप मेरी ज़मीन तुम्हें मिल जाएगी, ज़मीन लेकर तो मैं जाऊंगा नहीं, इसलिए लिखवाने की क्या ज़रूरत। अब हरिहर काका भले ही अनपढ़ व्यक्ति थे, लेकिन फिर भी वो इस बदलाव को समझ गए थे जो उनके भाई जो उनके भाइयों का परिवार पहले उनके साथ करता था और अब उनके साथ कर रहा था, वो ये समझ गए थे कि ये सब जो है उनकी ज़मीन के लिए हो रहा है, उसके बाद उन्हें पूछने वाला कोई नहीं रहेगा। इसलिए उन्होंने ये निश्चय कर लिया था कि अपने जीते जी वो अपनी ज़मीन किसी के नाम नहीं लिखेंगे। और उन्होंने अपने भाइयों को भी ये समझा दिया था कि अगर मैं मर जाऊंगा तो मेरी ज़मीन अपने आप उन्हें मिल जाएगी और मैं ज़मीन लेकर तो स्वर्ग में जाऊंगा नहीं, इसलिए लिखवाने की क्या ज़रूरत है। उधर महंत जी भी हरिहर काका की टोह में रहने लगे। जहां कहीं एकांत पाते कह उठते, विलंब ना करो हरिहर, शुभ काम में देर नहीं करते। चलकर ठाकुर ठाकुर जी चलकर ठाकुर जी के नाम जमीन बय कर दो, फिर पूरी जिंदगी ठाकुर जी में राज करो। मरोगे तो तुम्हारी आत्मा को ले जाने के लिए स्वर्ग से विमान आएगा, देवलोक को प्राप्त करोगे। अब महंत जी भी जो है हरिहर काका को रोज़ जो है जब भी देखते तो उन्हें एकांत में पाते ही रोज़ कहते थे कि उन्हें देर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि शुभ काम में देर नहीं करते, उन्हें ठाकुर जी के नाम ज़मीन लिख देनी चाहिए और अपनी पूरी ज़िंदगी ठाकुरवारी में राज करना चाहिए, क्योंकि जब वे मरेंगे तो आत्मा को ले जाने के लिए स्वर्ग से उनके लिए विमान आएगा और वे देवलोक को प्राप्त करेंगे। यानी जो महंत जी हैं वो अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से हरिहर काका को मनाने में लगे हुए थे कि वे अपनी ज़मीन को ठाकुरवारी के नाम कर दें। लेकिन हरिहर काका ना हाँ कहते और ना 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 कहकर वे महंत जी को दुखी करना नहीं चाहते थे, क्योंकि भाइयों के परिवार से जो सुख सुविधाएं उन्हें मिल रही थी वे महंत जी की कृपा से ही। और हाँ तो उन्हें कहना नहीं है, क्योंकि अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़मीन उन्हें किसी को नहीं लिखनी। इस मुद्दे पर वे जागरूक हो गए थे। अब जब महंत जी भी उन्हें समझाते रहते थे, फिर भी जो है हरिहर काका ना तो उन्हें हाँ कहते थे और ना ही ना कहते थे, क्योंकि ना कहकर वे महंत जी को दुखी नहीं करना चाहते थे, क्योंकि भाइयों के परिवार से अब जो उन्हें सुख सुविधाएं मिल रही थी, जो सम्मान मिल रहा था, वो सोच रहे थे कि वो महंत जी की वजह से ही मिल रहा है। और हाँ वो बिल्कुल नहीं करना चाहते थे, क्योंकि उन्होंने निश्चय कर लिया था कि वे अपनी पूरी ज़िंदगी में जीते जी अपनी ज़मीन कभी किसी के नाम नहीं लिखेंगे। इस मुद्दे पर जो है वे पूरे जागरूक हो गए थे। वे इस बात पर अडिग थे कि वे ऐसा ही करेंगे, अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़मीन किसी को नहीं लिखेंगे। पर बीतते समय के अनुसार महंत जी की चिंताएं बढ़ती जा रही थी। जाल में फंसी चिड़िया पकड़ से बाहर हो गई थी। महंत जी इस बात को सह नहीं पा रहे थे। महंत जी को लग रहा था कि हरिहर धर्म संकट में पड़ गया है। अब जैसे जैसे समय बीत रहा था उसके साथ साथ महंत जी को जो है चिंताएं हो रही थी, उनकी चिंता बढ़ रही थी, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि जो उन्होंने चिड़िया को फंसाया था, यानी हरिहर काका को उन्होंने अपनी बातों में फंसाया था, वो अब उस जाल से बाहर हो रहे थे। और महंत जी जो है ये सब बातें सहन नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि वे चाहते थे कि हरिहर काका अपनी ज़मीन जो है वो ठाकुरबारी के नाम लिख दें। और महंत जी को लग रहा था कि जो हरिहर काका हैं वो धर्म संकट में पड़े हुए हैं, यानी वो दो तरफा सोच रहे हैं। एक ओर वह चाहता है कि ठाकुर जी को लिख दूं, किंतु दूसरी ओर भाई के परिवार के माया मोह में बंध जाता है। इस स्थिति में हरिहर का अपहरण कर जबरदस्ती उससे लिखवाने के अतिरिक्त दूसरा कोई विकल्प नहीं। बाद में हरिहर स्वयं राजी हो जाएगा।
ज़बरदस्ती होता है बलपूर्वक और अतिरिक्त होता है सिवाय, विकल्प होता है उपाय और राजी होता है सहमत होना। अब महंत जी सोच रहे थे कि हरिहर काका दो तरफा सोच रहे हैं, धर्म संकट में पड़े हुए हैं। एक ओर वो ये सोच रहे हैं कि ठाकुर जी के नाम ज़मीन लिख देनी चाहिए और दूसरी ओर वो ये सोच रहे हैं कि भाइयों के परिवार के मोह माया में फंसे होने के कारण जो है वो ये भी चाहते हैं कि वो अपनी ज़मीन जो है भाइयों के परिवार के नाम कर दे। अब ऐसी स्थिति में महंत जी जो है हरिहर काका का अपहरण करने की बात सोचते हैं। अब देखिए महंत जी कितने ज़्यादा क्रूर हैं, वो कितने ज़्यादा स्वार्थी हैं कि अब वो एक ज़मीन के लिए हरिहर काका का ज़बरदस्ती बलपूर्वक अपहरण करके उनसे ज़मीन जो है ठाकुरवारी के नाम लिखवाना चाहते हैं। अब वो ये सोच रहे हैं कि ऐसा करने के अलावा उनके पास कोई दूसरा उपाय नहीं है और बाद में वे सोच रहे हैं कि हरिहर काका बाद में स्वयं ही सहमत हो जाएंगे कि ये सब ठीक हुआ। महंत जी लड़ाकू और दबंग प्रकृति के आदमी हैं। अपनी योजना को कार्य रूप में परिणत करने के लिए वह जी जान से जुट गए। हालांकि यह सब गोपनीयता का निर्वाह करते हुए ही कर रहे थे। हरिहर काका के भाइयों को इसकी भनक तक नहीं थी। दबंग होता है प्रभावशाली और परिणत होता है जिसमें परिवर्तन हुआ हो, और गोपनीयता कहा जाता है जो सभी को ना बताकर कुछ लोगों को ही बताया जाए। निर्वाह होता है निभाना या आज्ञानुसार कार्य करना, भनक होता है उड़ती खबर। अब जो महंत जी हैं वो बहुत ज़्यादा लड़ाकू और प्रभावशाली प्रकृति के व्यक्ति थे, यानी वो बहुत ज़्यादा ही डेंजरस थे और अपनी जो उन्होंने ये योजना बनाई थी, जो प्लान बनाया था हरिहर काका को किडनैप करने का, उसको जो है उन्होंने जी जान से पूरा करने के लिए शुरू कर दिया था। यानी हालांकि जो ये सारा जो ये प्लान था वो बहुत ही ज़्यादा गुप्त रूप से हो रहा था, किसी को नहीं बताया जा रहा था, बहुत कम लोगों को इस बारे में पता था और इसकी जो भनक थी, जो उड़ती खबर थी, वो भी जो है उनके भाइयों तक नहीं पहुंच पाई थी, यानी किसी को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था। बात अभी हाल की ही है। आधी रात के आसपास ठाकुरवारी के साधु संत और उसके पक्षधर भाला, गडासा और बंदूक से लैस एकाएक हरिहर काका के दलान पर आ धमके। अब लेखक बताते हैं कि बात अभी कुछ पहले की ही है कि आधी रात के समय जो है ठाकुरवारी के कुछ साधु संत और ठाकुरवारी के जो कुछ पक्षधर हैं वो भाला, गडासा और बंदूक से जो है लैस होकर, यानी उन्होंने अपने पास हथियार लिए हुए थे, वो एकाएक यानी अचानक ही जो है हरिहर काका के बरामदे में आ गए। हरिहर काका के भाई इस अप्रत्याशित हमले के लिए तैयार नहीं थे। इससे पहले कि वे जवाबी कार्रवाई करें और गुहार लगाकर अपने लोगों को जुटाए, तब तक आक्रमणकारी उनको पीठ पर लादकर चंपत हो गए।
अप्रत्याशित होता है आकस्मिक या जिसकी आशा ना रही हो। गुहार होता है रक्षा के लिए गुहार लगाना या आवाज़ लगाना और चंपत हो जाना होता है गायब हो जाना। अब जो हरिहर काका के भाई थे, उन्होंने ये बिल्कुल आशा नहीं की थी कि ऐसा भी कोई हमला होगा, वो बिल्कुल तैयार नहीं थे और इससे पहले कि वो कुछ करते, जैसे ही उन्हें पता चला वो अपनी रक्षा के लिए या हरिहर काका की रक्षा के लिए अपने लोगों को बुलाते, उनको इकट्ठा करते, तब तक जो आक्रमणकारी आए थे, जो साधु संत अपने साथ हथियार लेकर आए थे, वो हरिहर काका को अपनी पीठ पर लाद कर जो है वहाँ से गायब हो गए, यानी उन्होंने उनका किडनैप कर लिया। गांव में किसी ने ऐसी घटना नहीं देखी थी, ना सुनी ही थी। सारा गांव जाग गया। शुभचिंतक तो उनके यहाँ जुटने लगे, लेकिन अन्य लोग अपने दलान और मकान की छतों पर जमा होकर आहट लेने और बातचीत करने लगे। शुभचिंतक होता है भलाई चाहने वाले और आहट होता है किसी के आने जाने या बात करने की मंद आवाज़। अब गांव के लोगों ने कभी भी ऐसी किडनैपिंग की जो घटना हुई थी वो ना तो कभी देखी थी और ना ही ऐसी कोई घटना सुनी भी थी। तो क्या हो गया, जो सारा गांव था वो जाग गया जब उन्हें पता चला कि हरिहर काका का किडनैप हो गया है, उनका अपहरण हो गया है। अब जो हरिहर काका की भलाई चाहने वाले लोग थे वो तो हरिहर काका के घर में आने जाने लगे, लेकिन जो दूसरे लोग थे वो जो है अपने बरामदों में और अपने मकानों की छतों पर जमा हो गए और बात करने की छोटी से छोटी आवाज़ को भी जो है सुनने लगे और आपस में बातचीत करने लगे। हरिहर काका के भाई लोगों के साथ उन्हें ढूंढने निकले। उन्हें लगा कि यह महंत का काम है। वे मय दलबल ठाकुरबारी जा पहुंचे। वहां खामोशी और शांति नजर आई। रोज की भांति ठाकुरबारी का मुख्य फाटक बंद था। मय होता है युक्त या भरा हुआ और दल बल होता है संगी साथी। अब हरिहर काका के जो भाई हैं वो लोगों के साथ मिलकर जो है हरिहर काका को ढूंढने निकले। अब उन्हें लग रहा था कि हरिहर काका का जो अपहरण हुआ है वो महंत जी ने करवाया है। अब वो लोगों के साथ जो है पूरा दल बल लेकर अपने संगी साथियों को लेकर ठाकुरवारी जा पहुंचे। वहां पर उन्हें जो है खामोशी और शांति ही नजर आई, यानी वहां पर देखकर ऐसा कुछ भी प्रतीत नहीं हो रहा था कि कोई किसी का अपहरण करके वहां लाया हो। रोज की तरह जो है ठाकुरवारी का जो मुख्य द्वार था वो बंद था। वातावरण में रात का सन्नाटा और सूनापन व्याप्त मिला। उन्हें लगा यह काम महंत का नहीं, बाहर के डाकुओं का है। वे तो हर्जाने की मोटी रकम लेकर ही हरिहर काका को मुक्त करेंगे। सन्नाटा होता है चुप्पी या मौन और सूनापन व्याप्त होना होता है पूरी तरह फैला हुआ या समाया हुआ। हर्जाना कहा जाता है हानि के बदले दिया जाने वाला धन। तो हरिहर काका के भाई और लोग जब ठाकुरवारी पहुंचे तो वहाँ का जो वातावरण था वो उन्हें बिल्कुल चुप्पी भरा मिला और वहाँ पर जो सूनापन था वो चारों ओर से फैला हुआ था, यानी वहाँ पर किसी को नहीं लग रहा था कि वहाँ पर कुछ गलत हुआ है। उन्हें लगा कि शायद ये काम महंत का नहीं है, ये कोई बाहर के डाकू हैं जो हरिहर काका को किडनैप करके ले गए हैं। वे जो है अब हानि के बदले जो धन मांगा जाता है, यानी जो किडनैपिंग के बदले रुपए पैसे मांगे जाते हैं, वे तो अब बहुत ज़्यादा मोटी रकम को लेकर ही हरिहर काका को मुक्त करेंगे। वो सब जो है ये सारी चीज़ें सोच रहे थे। खोज में निकले लोग किसी दूसरी दिशा की ओर प्रस्थान करते कि इसी समय ठाकुरबारी के अंदर से बातचीत करने की सम्मिलित किंतु धीमी आवाज़ सुनाई पड़ी। सबके कान खड़े हो गए। प्रस्थान होता है जाना और सम्मिलित होता है सामूहिक। अब जैसे ही जो खोज में आए हुए लोग थे, हरिहर काका के भाई और उनके साथ गांव के लोग, वे जैसे ही दूसरी दिशा में हरिहर काका को ढूंढने के लिए जाने लगे, उसी समय उन्हें ठाकुरबारी के अंदर से सामूहिक बातचीत की आवाज़ आई। सामूहिक बातचीत यानी वो ऐसा उन्हें लगा कि जैसे कोई झुंड में बात कर रहा हो, लेकिन बहुत धीमे से बात कर रहा हो, और सबके कान खड़े हो गए। सब जो है सुनने लगे कि आखिर बात क्या है। उन्हें यकीन हो गया कि हरिहर काका इसी में है। अब क्या सोचना, वे ठाकुरवारी का फाटक पीटने लगे। इसी समय ठाकुरवारी की छत से रोड़े पत्थर उनके ऊपर गिरने लगे। वे तितर बितर होने लगे। अपने हथियार संभाले, लेकिन हथियार संभालने से पहले ही ठाकुरवारी के कमरों की खिड़कियों से फायरिंग शुरू हो गई। तितर बितर होता है अस्त व्यस्त होना। अब उन्हें यकीन हो गया था कि हरिहर काका जो है वो ठाकुरवारी के अंदर ही है। फिर उन्हें क्या सोचना था, और वे जोर जोर से ठाकुरवारी का फाटक पीटने लगे। तो इसी समय क्या हुआ, जो ठाकुरवारी की छत है उसके ऊपर से उनके ऊपर रोड़े और पत्थर गिरने लगे। अब लोग जो है अपने आप को बचाने के लिए इधर उधर अस्त व्यस्त हो गए, इधर उधर भागने लगे, अपने हथियारों को संभालने लगे। लेकिन जैसे ही वे अपने हथियारों को संभालते, उससे पहले ही ठाकुरवारी के जो कमरे हैं उनकी खिड़कियों से फायरिंग शुरू हो गई। एक नौजवान के पैर में गोली लग गई, वह गिर गया। उसके गिरते ही हरिहर काका के भाइयों के पक्षधर भाग चले। फिर वे तीन भाई बच गए। अपने तीनों के बूते यह युद्ध को जीतना उन्हें संभव नहीं जान पड़ा, इसलिए वे कस्बे के पुलिस थाने की ओर दौड़ पड़े। बूते होता है अपने बल पर। तो जैसे ही फायरिंग शुरू हुई, एक नौजवान के पैर में गोली लग गई और वो गिर गया। जैसे ही वो गिरा तो हरिहर काका के भाइयों के साथ जो गांव वाले हरिहर काका को ढूंढने आए थे वे वहां से भाग गए। अब केवल तीन भाई बचे थे। अब तीन भाइयों को अपने बल पर ये युद्ध जीतना जो है उन्हें संभव नहीं लगा, इसलिए वे क्या हुआ, इसलिए वे कस्बे के पुलिस थाने की ओर दौड़ पड़े पुलिस की सहायता लेने के लिए।
उधर ठाकुरवारी के भीतर महंत और उनके कुछ चंद विश्वासी साधु सादे और लिखे कागजों पर अनपढ़ हरिहर काका के अंगूठे के निशान जबरन ले रहे थे। हरिहर काका तो महंत के इस व्यवहार से जैसे आसमान से जमीन पर आ गए थे। जबरन होता है जबरदस्ती। अब ठाकुरबारी के अंदर महंत और उनके जो कुछ विश्वास पात्र साथी थे, जो साधु थे, वो प्लेन कागज़ और जो कुछ लिखे हुए कागज़ थे उनके ऊपर जो है अनपढ़ हरिहर काका के अंगूठे के निशान ज़बरदस्ती ले रहे थे। और हरिहर काका जब महंत जी के इस रूप को देख रहे थे तो उनका जो व्यवहार था वो उनके लिए ऐसा था जैसे आसमान से ज़मीन पर गिरने पर उन्हें महसूस हो रहा था। मतलब हरिहर काका बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे महंत जी को इस तरह से व्यवहार करते देखकर। उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि महंत जी इस रूप में भी आएंगे। जिस महंत को वे आदरणीय और श्रद्धेय समझते थे वह महंत अब उन्हें घृणित, दुराचारी और पापी नजर आने लगा था। अब वह उस महंत की सूरत भी नहीं देखना चाहते थे। आदरणीय होता है आदर के योग्य, श्रद्धेय होता है श्रद्धा के योग्य और घृणित होता है घिनौना, दुराचारी होता है दुष्ट या बुरा आचरण करने वाला। अब हरिहर काका ने सपने में भी ये नहीं सोचा था कि जो महंत जी हैं वो इस रूप में भी कभी सामने आ सकते हैं, क्योंकि उन्होंने महंत जी को आदर के योग्य और श्रद्धा के योग्य समझा था। लेकिन महंत जी अब उन्हें कैसे लग रहे थे? बहुत ज़्यादा घिनौने और बुरा आचरण करने वाले और पापी नज़र आ रहे थे। अब जो है वे महंत जी की सूरत तक नहीं देखना चाहते थे। अब उन्हें भाइयों का परिवार महंत की तुलना में ज़्यादा पवित्र, नेक और अच्छा लगने लगा था। हरिहर काका ठाकुरवारी से अपने घर पहुंचने के लिए बेचैन थे, लेकिन लोग उन्हें पकड़े हुए थे। नेक होता है भला और बेचैन होता है व्याकुल। अब जो है हरिहर काका को महंत की तुलना में अपने भाइयों का जो परिवार है वो बहुत ज़्यादा पवित्र, भला और अच्छा लगने लगा था। और हरिहर काका जो है ठाकुरवारी से अपने घर जाने के लिए बहुत ज़्यादा व्याकुल हो रहे थे, लेकिन जो लोग थे, जो साधु थे, उन्होंने हरिहर काका को पकड़ कर रखा हुआ था। और महंत जी उन्हें समझा रहे थे, तुम्हारे भले के लिए ही यह सब किया गया हरिहर। अभी तुम्हें लगा हम लोगों ने तुम्हारे साथ जोर ज़बरदस्ती की, लेकिन बाद में तुम समझ जाओगे कि जिस धर्म संकट में तुम पड़े थे उससे उबारने के लिए यही एकमात्र रास्ता था। उबारना होता है पार करना या निकालना, और एकमात्र होता है केवल एक। अब यहाँ देखिए जो महंत जी हैं वो अब भी जो है कितने निष्ठुर हैं, कितने पापी हैं, जो अब भी हरिहर काका का किडनैप करने के बाद ज़बरदस्ती उनका जो है अंगूठा सादे कागज़ और लिखे हुए कागज़ों पर लेने के बाद भी जो है उन्हें समझा रहे हैं, उन्हें अपनी सफाई दे रहे हैं कि उन्होंने ये सब जो है हरिहर काका की भलाई के लिए किया है। और अभी हरिहर काका को लग रहा होगा कि अभी उनके साथ ज़ोर ज़बरदस्ती हुई है, लेकिन वो बाद में समझ जाएंगे कि जिस धर्म संकट में वो पड़े थे उससे बाहर निकालने के लिए महंत जी ने बहुत अच्छा रास्ता चुना है और केवल एक ही ये रास्ता था जो काम आ सकता था।
इस भाग में आपने जाना कि हरिहर काका की ज़िंदगी में कितनी उथल पुथल हुई है कि पहले हरिहर काका जो हैं वो अपने परिवार से दुखी थे, फिर महंत जी उन्हें समझा रहे हैं, फिर बाद में जो है परिवार का व्यवहार उनके साथ इतना अच्छा हो जाता है और महंत जी का व्यवहार बिल्कुल उल्टा हो जाता है। हरिहर काका जो हैं बिल्कुल बीच में फंसे हुए हैं, उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि उन्हें क्या करना है। वो अपने घर जाना चाहते हैं, अपने भाइयों के परिवार के पास जाना चाहते हैं और महंत जी अब भी उन्हें समझा रहे हैं कि जो उन्होंने किया है, यानी हरिहर जी की जो किडनैपिंग की है वो बिल्कुल सही किया है, वो बिल्कुल अपनी जगह पर सही हैं। तो आगे के अध्याय में, आगे की कहानी में क्या होता है ये हम अगले भाग में जानेंगे। धन्यवाद।